Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 16th of March 2022. तो गाइस आज है तारीख 16 मार्च 2022 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। The Hindu कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आप लोगों को डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड। अच्छे से मैप में देखना, देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि यूपीएससी प्रीवियस ईयर 2001 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, देखो ऑप्शन में नीचे आपको काफ़ी सारे इंग्लिशमैन के नाम दिए गए हैं और पूछा गया इनमें से कौन से इंग्लिशमैन हैं जिन्होंने सबसे पहली बार भगवत गीता को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था। Option A William Jones, option B Charles Wilkins, option C Alexander Cunningham या फिर ऑप्शन डी जॉन मार्शल। तो इसका सही आंसर आप सभी लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसा मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है मैंने आप लोगों को नीचे प्रोवाइड करवा दिया है, प्लस टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी जाकर इसको चेकआउट कर सकते हो। अदरवाइज इसका आंसर नहीं मिलता है तो कोई परेशान होने की ज़रूरत है नहीं, वीडियो के लास्ट में भी मैं आप लोगों को इसका करेक्ट आंसर दे दूंगा। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल जो कि हमारे पेज नंबर वन के ऊपर मेंशन्ड आपको देखने को मिलेगा। कल देश भर में इस आर्टिकल के बारे में चर्चा हुई है, वो है क्या, आपको पता होगा कर्नाटका में कुछ टाइम पहले एक हिजाब कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो चुकी थी। तो ये जो मुद्दा है वो हाई कोर्ट के अंदर पहुंचा और कर्नाटका हाई कोर्ट ने कल फाइनली यहाँ पर एक डिसीजन दिया है अपना। तो कर्नाटका हाई कोर्ट ने यहाँ पर बोला है wearing hijab is not essential part of religion. मतलब कि यहाँ पर एक तरीके से कर्नाटका सरकार के through directly, sorry Karnataka high court के थ्रू डायरेक्टली बोला गया कि देखो जो हिजाब पहनना है ये कोई ज़रूरी हिस्सा नहीं है इस्लाम रिलीजन का। दैट इज़ वाई यहाँ पर जो भी बैन लगाया गया है हिजाब के ऊपर वो बिल्कुल सही है, ऐसा आप लोग यहाँ पर समझ सकते हो। अब मैं आपको थोड़ा सा बेसिक बताता हूँ आखिरकार क्या हुआ था, क्या कंट्रोवर्सी थी, तभी आप लोग यहाँ पर इन चीज़ों को अच्छे से समझ पाओगे। देखो ये दिसंबर 2021 का महीना है, मतलब पिछले साल का आखिरी महीना के बारे में यहाँ पर चर्चा की जा रही है। बहुत सारे जो मुस्लिम स्टूडेंट्स हैं गवर्नमेंट पीयू कॉलेज के, ये कर्नाटका उडुपी डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। तो कर्नाटका उडुपी डिस्ट्रिक्ट के अंदर जब यहाँ पर ये लड़कियाँ कॉलेज के अंदर जा रही थी, हिजाब पहन रखा था, तो इनको अलाउ नहीं किया गया, ठीक है, इनको एंट्री नहीं दी गई, ठीक है। तो यहाँ पर इसी की वजह से कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुई थी धीरे धीरे। फिर धीरे धीरे यहाँ पर ये सब में पता चला कि हाँ, कर्नाटका के उडुपी डिस्ट्रिक्ट के अंदर इस कॉलेज ने हिजाब को बैन कर दिया है। फिर ये धीरे धीरे सभी जगह पर बात स्प्रेड हो चुकी थी। फिर आती है तारीख 5 फरवरी 2022। कर्नाटका सरकार यहाँ पर कुछ गाइडलाइंस लेकर आती है, कहती है कि देखो यहाँ पर अब क्या है, कंट्रोवर्सी इस तरह से उठी कि एक तरफ यहाँ पर जो हिजाब है वो बोला जा रहा था लोगों के थ्रू कि यह हिजाब को अलाउ करना चाहिए, और फिर दूसरी तरफ से यहाँ पर आप देख पाओगे बहुत सारे हिंदू कम्युनिटी के लोग थे, उन्होंने भी यहाँ पर बोला कि जो और हमारा सैफरॉन कलर का स्कार्फ है वो अलाउ करना चाहिए। तो आपको पता होगा ये सारी कंट्रोवर्सी बीच में उठ चुकी थी। तो उसके बाद कर्नाटका सरकार ने डिसाइड किया कि भाई यूनिफॉर्म को लेकर हमारे पास कोई गाइडलाइन होनी चाहिए, ठीक है, एक पर्टिकुलर यूनिफॉर्म होगी, इस यूनिफॉर्म को पहन के सभी लोग आओगे, एक कॉमन सी यूनिफॉर्म हमारे पास देखने को मिलेगी। और इसको लेकर 5 फरवरी 2022 मतलब कि पिछले ही महीने गाइडलाइंस जारी करी गई। अब जैसी गाइडलाइंस आती है तो इस गाइडलाइन को भी काफ़ी लोग एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, 9 फरवरी को होता क्या है, चार लड़कियाँ पिटीशन जारी करती हैं कोर्ट के अंदर और कहती हैं कि देखो जो ये हिजाब है, हिजाब ये एक इस्लाम का एसेंशियल पार्ट है, एसेंशियल प्रैक्टिस है, बहुत ज़रूरी है, इसको बैन नहीं किया जा सकता। तो इन्होंने यहाँ पर ये पिटीशन डाला और पिटीशन डालने के बाद अब फाइनली यहाँ पर कर्नाटका हाई कोर्ट ने यहाँ पर इसकी सुनवाई करी है। अब सुनवाई जब करी है तो यहाँ पर आप लोग देख पाओगे कि लगभग यहाँ पर तीन जज की बेंच बैठी थी और वो तीन जज के नाम यहाँ पर मेंशन्ड आप लोग देख पा रहे होंगे। तो इन तीनों जजों ने मिलकर यहाँ पर इस पूरे केस को देखा, देन उसके बाद यहाँ पर इन्होंने फाइनली बताया wearing hijab is not essential religious practice in Islam. तो इस्लाम के अंदर यहाँ पर कोई बहुत ज़रूरी नहीं है कि यहाँ हिजाब पहनना ही पहनना है। अगर देखो ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं रिलीजन के अंदर की जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, एसेंशियल होता है कि हाँ वो यहाँ पर आप कहीं से कहीं तक उसके ऊपर रोक नहीं लगा सकते, तो उस चीज़ को तो अलाउ कर दिया जाएगा, अदरवाइज़ यहाँ पर ये चीज़ एसेंशियल प्रैक्टिस के अंदर नहीं आती हैं, ऐसा यहाँ पर कर्नाटका हाई कोर्ट के थ्रू बोला गया। और साथ ही साथ यहाँ पर एक चीज़ और देखने को मिलेगी, अब क्योंकि यहाँ पर ये एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस के अंदर नहीं आया है तो ऑब्वियस सी बात है जो हमारा राइट टू फ्रीडम है उसके अंदर भी वो प्रोटेक्शन नहीं मिलने वाली है, क्योंकि राइट टू फ्रीडम जो कि आर्टिकल 21 के अंदर आपको यहाँ पर मेंशन देखने को मिलेगा, तो वहाँ पर भी अब कोई प्रोटेक्शन ऐसी मिलेगी नहीं। जो भी यहाँ पर बैन लगाया गया है वो बिल्कुल ठीक बैन लगा हुआ है, तो एग्जैक्टली आप कह सकते हो कर्नाटका हाई कोर्ट की तरफ से ये स्टेटमेंट देखने को मिल जाएगा। क्लियर हुआ? तो आई होप आप लोग यहाँ पर बिल्कुल बेसिक से इस पूरे कंट्रोवर्सी के बारे में समझ चुके हो। देखो होगा क्या ना, इसके बारे में अच्छे से जान लो, क्योंकि आने वाले टाइम पर बहुत सारे एडिटोरियल्स इसके ऊपर पब्लिश होने वाले हैं, लिख के रख लेना। जैसे हमने पहले भी यहाँ पर ऐसे ही बोला था और ऐसा ही हुआ था और ऐसा ही अभी भी यहाँ पर होने वाला है। तो बस खाली इसके बारे में एक बेसिक पता रहेगा ना, तो आगे यहाँ पे ऑथर्स के जो पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं वो बहुत आराम से क्लियर होते हुए चल जाते हैं।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखो इसी आर्टिकल के अंदर एक छोटा सा आर्टिकल और अटैच कर दिया गया। छोटा सा आर्टिकल क्या बोलता है कि अब जैसे कल कर्नाटका हाई कोर्ट ने अपना डिसीजन दिया तो उसके बाद जो स्टूडेंट हैं वो टॉप कोर्ट यानी कि सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर चले गए हैं। तो यहाँ पर जो स्टूडेंट है वो ट्यूसडे में सुप्रीम कोर्ट चले गए कर्नाटका के हाई कोर्ट के जजमेंट के अगेंस्ट में, और यहाँ पर बोला क्योंकि कर्नाटका हाई कोर्ट का जजमेंट ये था कि हिजाब पहनना ये इस्लाम में एसेंशियल प्रैक्टिस नहीं है, तो इसी वजह से यहाँ पर ये पहुँच गए सुप्रीम कोर्ट। और इनका कहना यह है, जो भी पिटिशनर है जिनको जिन्होंने पिटिशन जारी किया था, इनका कहना यह है कि ये एसेंशियल प्रैक्टिस है तो इसको अलाउ करना चाहिए। ठीक है, और उसके साथ साथ यहाँ पर और क्या बोला गया कि देखो जो मुस्लिम गर्ल्स हैं, ठीक है, इनको आप लोग यहाँ पर हिजाब नहीं पहनने दे रहे हो, ठीक है, इनको यहाँ पर प्रॉपर एजुकेशन का एक्सेस नहीं मिल पा रहा है, इनको एक प्रॉपर एक्सेस एजुकेशन का एक्सेस नहीं मिल पा रहा है, साथ ही साथ यहाँ पर इनको पनिशमेंट मिल रही है, wearing hijab was a violation of their right to privacy. इस प्रकार की चीज़ आपको देखने को मिलेंगी। मतलब यहाँ पर उनको हिजाब नहीं पहनने दिया जा रहा है, वही एक यहाँ पर एक पनिशमेंट मिल रही है उन गर्ल्स को। साथ ही साथ यहाँ पर आप देख पाओगे काफ़ी सारे लोग हैं जो कि यहाँ पर हिजाब पहनने को सपोर्ट करते हैं, और उनका कहना यहाँ पर यह भी है कि देखो कोई भी ऐसा कानून नहीं है जो कि हिजाब के ऊपर रोक लगाए, तो यहाँ पर कर्नाटका हाई कोर्ट का डिसीजन भी बिल्कुल गलत है। दैट इज़ वाई अभी यहाँ पर जो ये बच्चे हैं वो सुप्रीम कोर्ट में पहुँचे हैं। ठीक है, क्लियर हुआ। अब यहाँ पर और कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं है जो कि अलग से पढ़नी हो, इतना यहाँ पर आपको जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो सब यहाँ पर बता दी गई हैं। अब फटाफट करना क्या है, वीडियो को लाइक करना है, लाइक नहीं किया है तो मैं आपको याद दिला देता हूँ, क्योंकि मैं याद दिलाना भूल जाता हूँ तो उसके बाद आप लोग भूल जाते हो आप भी पढ़ते पढ़ते, तो वीडियो को लाइक कर देना। हमने टारगेट रख रखा है आज का फाइव के प्लस लाइक्स का। तो ये आर्टिकल था, आगे आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। उसके बाद यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा जो कि बात करता है मिसाइल की जो अभी हमने लॉन्चिंग करी थी उसके अंदर थोड़ा सा यहाँ पर एक मिस्टेक हो गई थी, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या हुआ, वो मिसाइल पाकिस्तान में हिट हुआ। तो इस टॉपिक के ऊपर आज एक बहुत अच्छा एडिटोरियल आया है, बहुत लेंदी एडिटोरियल आया है कि हाँ, कि किस प्रकार से ये हम लोगों के थ्रू ये जो मिसफायर हुई है मिसाइल, और इस सिनेरियो में भारत पाकिस्तान ने किस प्रकार से ये पूरे सिस्टम को मैनेज किया है वो डिस्कस करेंगे। तो अब वो आगे की बात है, अभी थोड़ी देर बाद चलेंगे एडिटोरियल पर, वहाँ पे हम लोग इसको कवर करने वाले हैं। अब फिलहाल पेज नंबर वन पर और क्या इंपॉर्टेंट है, एक आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, खासकर जीएस पेपर टू पॉलिटिक्स से इसको रिलेट कर सकते हो। यहाँ पे क्या बात की गई है, यहाँ पे बात की जा रही है लिंचिंग के बारे में, मॉब लिंचिंग के बारे में। तो अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको ध्यान रखना है, इसके बारे में काफ़ी चर्चा में रहता है। हुआ क्या है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने लोकसभा में कल के दिन यहाँ पर इन्फॉर्म किया और साथ ही साथ यहाँ पर क्लैरिफिकेशन मांगी राजस्थान सरकार से, मणिपुर सरकार से इनके एंटी लिंचिंग बिल के बारे में। ठीक है, तो जो भी क्लैरिफिकेशन है वो सब मांगी गई है। देखो क्योंकि राजस्थान भी एक बिल लेकर आया हुआ है किसको लेकर, लिंचिंग को रोकने के लिए, और मणिपुर भी यहाँ पर एक बिल लेकर आया हुआ है लिंचिंग को रोकने के लिए। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। लिंचिंग मतलब क्या होती है, देखो मॉब लिंचिंग क्या होती है, जहाँ पर भीड़ जो है वो अपने हाथ में कानून को ले लेती है और फिर यहाँ पर किसी व्यक्ति के ऊपर यहाँ पर वो कानून को लागू किया जाता है। लागू किया, किया जाता है मतलब उस व्यक्ति को मार दिया जाता है या फिर उसको अधमरा कर दिया जाता है। इस प्रकार की सिचुएशन देखने को मिलती है इस मॉब लिंचिंग के अंदर। अभी उस टॉपिक पर थोड़ा डिटेल में चलेंगे।
तो ये क्लियर हुआ। साथ ही साथ यहाँ पर जो अभी क्या मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं, home minister of state for home हैं नित्यानंद राय जी, इनके थ्रू यहाँ पर बोला गया, देखो लिंचिंग जो है उसको कहीं पर भी क्राइम डिफाइन नहीं किया गया, आईपीसी के अंदर भी क्राइम नहीं डिफाइन किया गया, लेकिन एनसीआरबी के अंदर कहीं पर आपको ये देखने को मिलेगा जो एनसीआरबी का क्राइम डेटा आता है, क्राइम का पूरा का पूरा रिपोर्ट आता है, सालाना आपको रिपोर्ट देखने को मिलता है, वहाँ पर एनसीआरबी ने जो है मॉब लिंचिंग को एक क्राइम के अंदर ही रखा हुआ है। ये छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, तो ये आपस में बातचीत हो रही है, आपस में बातचीत करते हैं, आर्गूमेंट करते रहते हैं, वो हमारे लिए बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है। हम लोग डायरेक्टली आते हैं पॉइंट के ऊपर, ठीक है। एग्जैक्टली पॉइंट क्या है हमारा, तो इस आर्टिकल को आप लोग सिंपली जीएस पेपर टू से रिलेट करोगे। सिलेबस के अंदर टॉपिक्स मेंशनड है, गवर्नमेंट पॉलिसीज, इंटरवेंशन और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। जीएस पेपर वन से भी रिलेट कर सकते हो। पहले तो हम लोग बिल्कुल बेसिक से चलेंगे। मॉब लिंचिंग होती क्या है? देखो मॉब लिंचिंग यहाँ पर एक टर्म है जिसका मतलब यहाँ पर आप देख पाओगे क्या होता है कि एक पर्टिकुलर व्यक्ति को टारगेट किया जाता है लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल के थ्रू, ठीक है। जो ग्रुप ऑफ पीपल है, बहुत सारे जो लोग हैं वो अपने हाथ में कानून लेकर यहाँ पर डिसाइड करते हैं कि इस व्यक्ति ने ये गलत किया है तो फिर यहाँ पर इसके ये इसके लिए ये होना चाहिए, ठीक है। तो फिर यहाँ पर उसको मार दिया जाता है, जैसा मैंने अभी आपको बताया वो यहाँ पर ट्रीटमेंट उस व्यक्ति के साथ होता है। कई बार आप लोगों ने देखा होगा भीड़ तंत्र जिसको हम लोग यहाँ पर बोलते हैं, ये जो यहाँ पर आप देख पाओगे वॉयलेंस वगैरह जो देखने को मिलता है, ये जो वॉयलेंस है कहीं ना कहीं ह्यूमन ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट में देखने को मिलता है। अगर हम लोग देखें, क्योंकि यहाँ पर आप देख पाओगे जो ये भीड़ तंत्र है इसको कहीं ना कहीं बहुत गलत ठहराया जाता है, ठीक है। यहाँ पर बहुत गलत बोला जाता है कि यहाँ पर भीड़ तंत्र बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, इस प्रकार से मॉब लिंचिंग नहीं होना चाहिए। लेकिन अब जब मॉब लिंचिंग हो रही है तो उसके पीछे कोई कारण होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कारण क्या हो सकते हैं, तो उसके तो कारण के अंदर सबसे पहला कारण आता है लैक ऑफ स्पीडी जस्टिस। मतलब कि मान लो कोई केस आया, अब उस केस के आने के बाद उस केस का पूरा का पूरा जो सोल्यूशन है वो कब तक निकलता है उसके बीच में बहुत समय लग जाता है, ठीक है। मतलब बहुत लंबा समय लग जाता है पूरे केस की कार्रवाई करने में, तो जल्दी यहाँ पर किसी को न्याय मिलता नहीं है। तो जो जस्टिस सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है। तो ये सबसे बड़ा रीज़न है जहाँ पर जो लोग हैं वो काफ़ी गुस्सा रहते ही हैं अगर कुछ यहाँ पर गलत होता है तो, और उसके बाद यहाँ पर वही गुस्से में सब इकट्ठा होकर यहाँ पर अपने हाथ में कानून को ले लेते हैं। उसके बाद दूसरा सबसे बड़ा रीज़न क्या देखने को मिलेगा, ये तो पहला रीज़न था। दूसरा रीज़न बोला जाता है इनएफिशिएंसी ऑफ पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन। जो पुलिस ऑफिसर हैं, देखो इनका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है लोगों की लाइफ को प्रोटेक्शन देना और लोगों के बीच में एक एकता को बनाकर रखना। लेकिन आज के टाइम पर पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन सही से वर्क नहीं कर पाता है, इनके थ्रू यहाँ पर सही से इन्वेस्टिगेशन नहीं की जाती है, जिसकी वजह से जो हेट क्राइम है यह लगातार दिन ब दिन बढ़ रहा है। और इसी की वजह से मॉब लिंचिंग भी बढ़ रही है, क्योंकि हेट क्राइम बढ़ेगा फिर उसके बाद यहाँ पर कोई भी ऐसा अपराध होता है तो वहाँ पर मॉब लिंचिंग बहुत बार हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। ऐसा सिनेरियो आता रहता है, न्यूज़पेपर में काफ़ी सारे आर्टिकल्स आते रहते हैं मॉब लिंचिंग को लेकर। क्लियर हुआ? तो मॉब लिंचिंग क्या है, पहली चीज़ तो इसको बेसिक से समझ लिया। अब बात करते हैं मॉब लिंचिंग में भी काफ़ी सारे प्रकार आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसे कम्युनल कम्युनल बेस्ड होती है, ऑनर किलिंग होती है, ठीक है। यहाँ पर सस्पिशन चाइल्ड लिफ्टिंग होती है, यानी आप कह सकते हो कि थेफ्ट केस भी देखने को मिलता है, किसी ने चोरी कर दी है तो उस उस व्यक्ति को यहाँ पर अगर मान लो किसी ने चोरी करी है तो उस व्यक्ति को यहाँ पर काफ़ी मारा पीटा जाता है ग्रुप ऑफ पीपल के थ्रू, ठीक है। या फिर किसी ने किसी बच्चे को उठा लिया है, किडनैप कर लिया है, किसी के ऊपर शक है तो यहाँ पर उसके बेसिस पर क्या होता है, उसको मारा पीटा जाता है। तो ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो मतलब किसी भी चीज़ के ऊपर वैसे हो सकता है, तो अलग अलग प्रकार की मॉब लिंचिंग वैसे देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं इसको लेकर इशू क्या है, दिक्कत क्या है। दिक्कत यह है कि जो मानव का एक ह्यूमन डिग्निटी है हमारी, उसके अगेंस्ट में ये सारी चीज़ें चली जाती हैं, क्योंकि जो आर्टिकल 21 है हमारे संविधान का, ठीक है, इसका बिल्कुल सीधा सीधा यहाँ पर वॉयलेशन देखने को मिल जाता है, ऐसा आप लोग देख पाओगे। तो मॉब लिंचिंग कहीं ना कहीं ह्यूमन डिग्निटी, मानव की मर्यादा को पूरी तरह से वॉयलेट करती है, उसका हनन करती है, ऐसा यहाँ पर आप देख पाओगे। साथ ही साथ जो यहाँ पर ये इंसिडेंट्स होते हैं, इससे क्या है, राइट टू इक्वालिटी यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, ये कहीं ना कहीं वॉयलेट हो रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर हमारा जो आर्टिकल 15 है वो वॉयलेट हो रहा है। तो ये सारे हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं। तो एक व्यक्ति के पास, भारत का एक नागरिक है, उसके पास बहुत सारे उसके मूल अधिकार हैं, बहुत सारे राइट्स हैं, 12 से 35 तक आपको ये सारे राइट्स देखने को मिलते हैं। लेकिन इसमें से यहाँ पर आर्टिकल 21, आर्टिकल 14 और आर्टिकल 15, ठीक है, जहाँ पर एक तरफ राइट टू इक्वालिटी के बारे में बातचीत की गई है, दूसरी तरफ बातचीत की गई है कि कोई भी भेदभाव नहीं होना चाहिए, तो ये आर्टिकल 15 के अंदर बातचीत की गई है। तो इन आर्टिकल्स का कहीं ना कहीं यहाँ पर वॉयलेशन देखने को मिलेगा अगर मॉब लिंचिंग होती रहती है तो, ये आपको जानना होगा। उसके बाद यहाँ पर और क्या बताया गया कि देखो मॉब लिंचिंग के बारे में कहीं पर भी प्रॉपरली मेंशन आपको देखने को मिलेगा नहीं। उसके साथ साथ इंडियन पीनल कोड के अंदर तक यहाँ पर मॉब लिंचिंग को लेकर कोई भी चीज़ें प्रॉपरली मेंशन नहीं है। तो हाल ही में कुछ स्टेप्स वगैरह उठाए गए हैं, कुछ मेजर्स लिए गए हैं। जुलाई 2017 की बात है, सुप्रीम कोर्ट ने एक केस देखा Tehseen S Poonawalla versus Union of India का। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बेसिकली बहुत सारे रेमेडियल और प्रिवेंटिव मेजर्स दिए कि हाँ भाई किस प्रकार से हम लोग लिंचिंग को डील कर सकते हैं, मॉब लिंचिंग को रोका जा सकता है। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर सीधा सीधा बोला, देखो मॉब लिंचिंग एक हॉरेंडस एक्ट ऑफ मोबोक्रेसी है, जहाँ पर एक भीड़ तंत्र देखने को मिलती है और ये यहाँ पर एक खतरनाक रूप देखने को मिलता है जब जब कहीं पर भी एक ऐसी मॉब लिंचिंग देखने को मिल जाती है। तो उसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने एक और स्टेप उठाया, वो है various compensation scheme, victim compensation scheme का। इसका मतलब क्या है, देखो जो डायरेक्शंस हैं वो सारे यहाँ पर दिए गए ताकि एक विक्टिम कंपनसेशन स्कीम को बनाया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने बोला भाई ऐसा स्कीम होनी चाहिए ताकि मान लो किसी के साथ ये मॉब लिंचिंग हुई है, कोई व्यक्ति है जिसके ऊपर यहाँ पर ये भीड़ तंत्र देखने को मिला, उस व्यक्ति की जान चली गई है, तो उसके फैमिली को यहाँ पर कुछ मुआवजा मिल जाए, कुछ यहाँ पर सपोर्ट मिल जाए, कुछ कंपनसेशन उसको मिल जाना चाहिए, ठीक है, ये आप लोग देख पाओगे। सुप्रीम कोर्ट ने एक नोटिस जारी किया सेंटर को, हमारे केंद्र सरकार के साथ साथ कुछ राज्यों को भी यहाँ पर जारी किया और उनसे बोला कि आप लोग यहाँ पर हमें बताओ कि आप क्या क्या स्टेप्स ले रहे हो, कि किस प्रकार से मॉब लिंचिंग को टैकल कर रहे हो। और फिर उसके बाद यहाँ पर बहुत सारे राज्यों ने भी मॉब लिंचिंग को लेकर अपने यहाँ पर बिल पास करने चालू किए। और आज के टाइम तक बात करें तो आपको तीन राज्य देखने को मिलेंगे जहाँ पर मॉब लिंचिंग के अगेंस्ट में बिल है, वो है मणिपुर, वेस्ट बंगाल और राजस्थान। इन तीनों ने यहाँ पर मॉब लिंचिंग के अगेंस्ट में बिल को बनाया है। राजस्थान और मणिपुर वाले बिल के बारे में यहाँ पर चर्चा हो रही है आर्टिकल में।
उसके साथ साथ झारखंड असेंबली ने भी यहाँ पर अभी क्या हुआ, इनके थ्रू भी prevention of mob violence and mob lynching bill को पास कर दिया गया अभी हाल ही में, 2021 की बात है, ठीक है। तो इसको लेकर भी काफ़ी चर्चा में देखने को मिला। बाकी मैं आप लोगों को एक चीज़ और दिखाता हूँ, यहाँ पर आप देख पाओगे ये झारखंड, राजस्थान, मणिपुर, वेस्ट बंगाल आपको देखने को मिलेगा। इनके यहाँ पर कौन कौन से बिल हैं उस बिल के नाम देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, जहाँ पर बेसिकली इस मॉब लिंचिंग को रोकने में बात की जाती है। साथ ही साथ यहाँ पर कोई विक्टिम है, किसी के साथ ऐसा हुआ है तो उसको कितना कितना कंपनसेशन मिलेगा। ये हर एक राज्य के अंदर अलग अलग बिल के अंदर अलग अलग कंपनसेशन का वॉल्यूम मेंशन किया गया है, तो आप लोग इसको भी देख सकते हो। एक बार ये पिक्चर मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा, वहाँ से एक बार चेकआउट कर लेना। ओके, नाउ चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। आज हम लोग डायरेक्टली एडिटोरियल कवर करने वाले हैं क्योंकि बीच में जो आर्टिकल्स है वो आज यहाँ पर कोई काम के हैं ही नहीं हमारे लिए, तो डायरेक्टली एडिटोरियल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। एडिटोरियल की बात करें तो आज हमारे पास तीन से चार एडिटोरियल हैं जो कि बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त हैं। एक आर्टिकल आपको यहाँ पर यह वाला देखने को मिलेगा। अभी एक मिसाइल की मिस फायरिंग देखने को मिली है, ठीक है, तो इसमें यहाँ पर इंडिया और पाकिस्तान क्या कर सकते हैं आने वाले टाइम पर, ठीक है, अगर यहाँ पर इन चीज़ों को ऐसे रोकना है तो क्या क्या स्टेप्स उठाए जा सकते हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पर ऑथर ने बताई है कि यहाँ पर ये मिसाइल फायरिंग की वजह से एक बहुत बड़ा नुकसान भी हो सकता था, प्लस दोनों के बीच में लड़ाई हो सकती थी, प्लस उसके बाद यहाँ पर दोनों की जो मैच्योरिटी देखने को मिली है, खासकर पाकिस्तान की साइड से जो यहाँ पर रिस्पॉन्स देखने को मिला है वो अनबिलीवेबल रिस्पॉन्स है, ठीक है। हमने यहाँ पर कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि पाकिस्तान की साइड से इस प्रकार का रिस्पॉन्स आएगा, मतलब एक अच्छा खासा रिस्पॉन्स है जिसकी वजह से कोई ऐसा क्राइसिस क्रिएट नहीं हुआ है। वो सब चीज़ें यहाँ पर समझाई गई हैं, वो डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद दूसरे आर्टिकल में यहाँ पे बात की गई ऑथर के थ्रू, एक अच्छा एक और इंटरेस्टिंग आर्टिकल है कि इंडियन डिप्लोमेसी में भरतनाट्यम क्या हमें खेल दिखाना होगा। भरतनाट्यम क्या है यहाँ पर, वो यहाँ पर ऑथर ने समझाया है कि भाई जैसा भी हो रहा है, जिस जैसा भी हो रहा है हर तरीके से चेंज हो जाओ अपनी तरह अपने आप भी, और साथ ही साथ यहाँ पर जो भी जैसा कर रहा है उन चीज़ों को देखो और अपना इंटरेस्ट देखो चीज़ों के अंदर, और अपना इंटरेस्ट देखने के बाद यहाँ पर इंडिया को उसी मतलब सेक्टर में लेकर आगे चलते रहो। तो वो डिस्कस करेंगे आखिरकार यहाँ पर क्या क्या बोला गया, कुछ इतिहास इतिहास से रिलेटेड काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन दिए गए, वो भी हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे नीचे क्रिकेट की न्यूज़ को लेकर चर्चा की जा रही है जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। और यहाँ पर फिर अगेन इन्फ्लेशन के बारे में चर्चा की जा रही है जो कि कल मैंने पेज नंबर वन के ऊपर ही यहाँ पर इसके बारे में आप लोगों को बताया था। कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था इन्फ्लेशन को लेकर, W P I C P I को लेकर, याद होगा अगर आप लोगों ने कल का वीडियो देखा है तो, ठीक है। टाइम बचता है तो हम लोग इस वीडियो को भी एक ओवरव्यू कर देंगे बिल्कुल लास्ट में। फिर उसके बाद यहाँ पर एडिटोरियल पर हमारे पास लास्ट आर्टिकल आता है, ये वाला एक और काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। यहाँ पर एक डिबेट चल रही है टेम्पल्स को फ्री करने के लिए, मतलब कि यहाँ पर जो सरकार के अंडर में टेम्पल्स आ रहे हैं तो यहाँ पर गवर्नमेंट कंट्रोल को हटाने के बारे में चर्चा की जा रही है। क्यों चर्चा की जा रही है डिस्कस करेंगे। ये अगेन एक कर्नाटका का ही इशू देखने को मिलता है।
फिर उसके बाद यहाँ पर मैं आपको डायरेक्टली एक और आर्टिकल दिखाता हूँ जो हम लोग लास्ट में डिस्कस करने वाले हैं। टेक्स्ट और कॉन्टेक्स्ट पर आपको पता होगा The Hindu का टेक्स्ट और कॉन्टेक्स्ट का पेज आता है, काफ़ी इंटरेस्टिंग सा। यहाँ पे एक आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा, ये बात करता है भारत के सोलर कैपेसिटी के बारे में कि भारत की सोलर कैपेसिटी आज के टाइम पर क्या है, हम लोग किस प्रकार से ग्रो किए हैं, प्लस हमारे पास क्या-क्या चैलेंजेस आज के टाइम पर देखने को मिलते हैं। काफ़ी लेंदी सा आर्टिकल है, इंपॉर्टेंट है, डिस्कस करेंगे सारे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स को। तो चलो फिर डायरेक्टली हम लोग कवर करते हैं अपने एडिटोरियल्स को। स्टार्टिंग में क्यों आ गए, यहाँ बीच में आप देख पाओगे आते हैं हम लोग अपने पहले आर्टिकल की तरफ। जो ये वाला एडिटोरियल है, बस खाली ध्यान से सुनते चलना, मैं लाइन टू लाइन आप लोगों को बताता रहूँगा। ये एडिटोरियल लिखा गया है हैप्पी मैन जैकब ठीक जी के थ्रू। अब ये कौन है, ये यहाँ पर आ, टीच करते हैं स्कूल ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज़ के अंदर, साथ ही साथ जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के अंदर आप देख पाओगे ये पढ़ाते हैं। अब इनके थ्रू क्या क्या बोला गया, देखो पहली चीज़ यहाँ पर देखने को मिलेगी कि अभी रिसेंटली 9 मार्च की बात है। 9 मार्च में भारत एक मिसाइल की टेस्टिंग कर रहा था, है ना। अब मिसाइल हम लोग टेस्ट कर रहे थे, उसी दौरान वो मिसाइल मिसफायर हो गया। हरियाणा से ये मिसाइल मिसफायर होता है और हरियाणा से मिसफायर होने के बाद ये पाकिस्तान के अंदर जाकर हिट हो जाता है। मियाँ चानू एरिया पर वो जाकर हिट होता है। ये यहाँ पर आर्टिकल के अंदर आपको देखने को मिलेगा। और सबसे बड़ी बात क्या है, पाकिस्तान हो चाहे India हो, दोनों ही आज के टाइम पर न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्रीज़ है। दोनों के पास आपको न्यूक्लियर वेपन्स आज के टाइम पर देखने को मिल जाते हैं, है ना। तो इससे सिचुएशन ख़राब हो सकती थी, जो कि यहाँ पर अच्छी बातें नहीं हुई है। फिर उसके बाद और क्या बताया गया, देखो यहाँ पर क्या है, ये सब कुछ इंसिडेंट होने के बाद यहाँ पर भारत ने बाद में अपनी मिस्टेक को एक्सेप्ट भी किया कि हाँ बिल्कुल एक मिस्टेक हुई है और गलती से यहाँ पर ये हुआ है, ये एक मिसफायर यहाँ पर देखने को मिल गया, थोड़ा बहुत इश्यूज था जिसकी वजह से यहाँ पर ये सब इंसिडेंट हुआ। ठीक है, कुछ ही मिनट के अंदर वो मिसाइल ने यहाँ पर एक डिस्ट्रक्शन क्रिएट कर दिया पाकिस्तान के अंदर, 124 किलोमीटर दूर यहाँ पर जाकर हिट किया है। तो ये यहाँ पर आर्टिकल के अंदर ऑथर ने लिखा। अब आर्टिकल पे जो इम्पोर्टेंट बात है, जो हमारे मुद्दे वाली बात है, उस पर आते हैं डायरेक्टली। सबसे पहला चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ऑथर ने मेंशन किया है मैच्योर रिस्पॉन्स को। मिसाइल India से छूटा, पाकिस्तान के अंदर हिट हुआ। पाकिस्तान की साइड से कुछ गलत स्टेप्स भी उठाए दिए, मतलब उठाए जा सकते थे, जो कि यहाँ पर नहीं उठाए गए हैं। ये यहाँ पर ऑथर मेंशन करते हैं। पाकिस्तान का जो रिस्पॉन्स है इस एक्सीडेंटल फायरिंग को लेकर वो काफ़ी बैलेंस्ड देखने को मिला है। ठीक है, ये सबसे बड़ी बात है, क्योंकि अगर हम लोग देखें जो न्यू दिल्ली है, न्यू दिल्ली ने यहाँ पर काफ़ी लंबे समय तक एक साइलेंस मेंटेन रखा, मतलब भारत ने एक चुप्पी मेंटेन रखी, क्योंकि ये नौ मार्च को हो चुका था। हालांकि पाकिस्तान ने यहाँ पर इसके बारे में चर्चा करनी चालू करी 11 मार्च को, तो तब तक तो भारत भी यहाँ पर चुप था। फिर भारत ने यहाँ पर एग्जैक्टली इस इन्फॉर्मेशन को भारत ने उठाया और हाँ फिर उसके बाद बताया कि बिल्कुल 11 मार्च को यहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन हमारे पास आती है और भारत बोलता है कि हाँ हमने 9 मार्च को एक मिसाइल की यहाँ पर टेस्टिंग वगैरह कर थी, वो यहाँ पर मिसफायर हो गया। अब यहाँ पर एक चीज़ और देखने को मिलेगी। अब ऑथर क्या बोलते हैं, हम लोग पाकिस्तान को देखें तो पाकिस्तान की तरफ से यहाँ पर कोई भी ऐसा उल्टा सीधा स्टेप उठा उठाया नहीं गया। पाकिस्तान ने यहाँ पर ये नहीं सोचा कि भारत ने इंटेंशनली नहीं, यानी कि जानबूझकर भारत ने मिसाइल छोड़ा है, तो पाकिस्तान की तरफ से ये भी स्टेटमेंट कोई आया नहीं और कोई ऐसी इंजरी वगैरह देखने को मिली नहीं है। फिर उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ, India ने बोला ही था कि हम लोगों की तरफ से एक मिस्टेक हुई है और साथ साथ भारत ने यहाँ पर एक इंक्वायरी को भी बैठा दिया। और मैं आपको बता दूँ यहाँ पर किसी की जान नहीं गई है, जो भी डिस्ट्रक्शन हुआ है वहाँ पर किसी की जान नहीं गई है, ठीक है। तो इसके चक्कर में भारत ने यहाँ पर एक इंक्वायरी बैठाया और पाकिस्तान और यहाँ पर हमारे साथ डिमांड भी यही रख रहा है कि देखो एक जॉइंट इंक्वायरी होनी चाहिए और पता लगाना चाहिए क्या क्या फैक्ट्स हैं जिसकी वजह से यहाँ पर ये एक जो पूरा का पूरा यहाँ पर मिस फायरिंग है वो देखने को मिली है। फिर उसके बाद ऑथर और क्या बोलते हैं इस सेंस में अगर हम लोग देखें तो India और जो पाकिस्तान है दोनों के जो रिस्पॉन्स हैं वो यहाँ पर ब्रिलियंट रिस्पॉन्स देखने को मिला है। दोनों ने काफ़ी अच्छे से अपने आप को यहाँ पर संभाल के रखा, क्योंकि यहाँ पर पाकिस्तान की साइड से भी कोई ऐसा स्टेटमेंट नहीं आया और India की साइड से भी यहाँ पर सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे से चली। तो दोनों के बीच में यहाँ पर जो कम्युनिकेशन था वो काफ़ी, मतलब खासकर कम्युनिकेशन तो नहीं कह सकते, कम्युनिकेशन तो बेकार है ही, लेकिन दोनों के बीच का जो यहाँ पर रिस्पॉन्स था वो काफ़ी तगड़ा देखने को मिला। और यहाँ पर इसी चक्कर में हम लोग को ज़रूरत है एक बायलैटरल मैकेनिज्म की, ठीक है, क्योंकि यहीं से एक मुद्दा ये उठता है कि ऐसे क्राइसिस पॉसिबिलिटी के आने वाले टाइम पर भी होंगे, तो उसके लिए एक ढंग से हमारे पास बातचीत करने का ज़रिया होना चाहिए, वो रहेगा तो उसके माध्यम से हम लोग इस प्रकार के सिनेरियो को भी कम कर पाएंगे। अगर आप लोग देखोगे जब ये इंसिडेंट हुआ तो इस इंसिडेंट के बाद में कोई कमिश्नर टॉक नहीं हुई, कोई भी बातचीत नहीं हुई, कोई बायलैटरल डायलॉग नहीं हुआ, कोई एक्सपर्ट लेवल टॉक नहीं हुई, कुछ भी नहीं हुआ, ठीक है। अपने आप ही मामला यहाँ पर धीरे धीरे शांत किया गया, क्लियर हुआ। फिर साथ साथ और क्या बताया गया, जो ये मिसाइल इंसिडेंट है यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो इससे एक बहुत बड़ा क्राइसिस भी हो सकता था, एक बहुत बड़ा यहाँ पर दुर्घटना घट सकती थी, लेकिन यहाँ पर नहीं हुआ ऐसा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। फिर ऑथर बोलते हैं यहाँ पर कि देखो आपको देखने को मिलेगा बहुत सारे जो इंसिडेंट्स हैं यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं अलग-अलग डायरेक्शन में इंसिडेंट हो सकते थे। अगर हम लोग सोचें कि अगर वो मिसाइल हिट हो जाता, पाकिस्तान वहाँ से कुछ रिटेलिएशन में कुछ कर देता, पाकिस्तान वहाँ से मिसाइल छोड़ देता, तो यहाँ पर काफ़ी कुछ पॉसिबिलिटी हो सकती थी, ऐसा यहाँ पर ऑथर बोलते हैं कि अलग-अलग जब आप लोग सोचोगे तो अलग-अलग पॉसिबिलिटी निकल कर आती हैं। India के ऊपर पाकिस्तान का एक बड़ा रिस्पॉन्स हो सकता था, उत्तर प्रदेश असेंबली इलेक्शन चल रहे थे तब एक धमाका कर सकता था पाकिस्तान India के अंदर, ठीक है, मतलब पाकिस्तान जो है एक तरीके से अटैक कर सकता था वापस में कह कर कि हाँ India ने अटैक किया है हमारे ऊपर, ठीक है, तो ये आप लोग देख पाओगे। लेकिन क्या हुआ, दोनों के बीच में सिनेरियो बिल्कुल ठंडा रहा, जिसके अंदर पाकिस्तान का रिस्पॉन्स एक काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स माना जा रहा है। साथ साथ ऑथर बोलते हैं देखो यहाँ पर इसका मतलब ये नहीं कि एक्सीडेंट नहीं होते, एक्सीडेंट होते रहते हैं, ये एक एक्सीडेंटल फायरिंग थी और एक्सीडेंट होते हैं ये यहाँ पर देखने को मिलता है। बट यहाँ पर दिक्कत पता है क्या थी, दिक्कत ये थी कि जो दोनों देश हैं दोनों देश ही न्यूक्लियर वेपन कंट्री हैं। भारत के पास भी आपको न्यूक्लियर वेपन देखने को मिलेगा, परमाणु हथियार देखने को मिलेगा, और पाकिस्तान के पास भी आपको परमाणु हथियार देखने को मिलेगा।
तो ये जो एक्सीडेंट है ये एक बहुत खतरनाक रूप ले सकता था, ऐसा यहाँ पर ऑथर के थ्रू बोला गया। साथ साथ बोला गया जो ये मार्च 9 का पूरा का पूरा इंसिडेंट है, यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो भारत की तरफ से जो मिसाइल गया था वो ब्रह्मोस मिसाइल था, लेकिन वो जो मिसफायर हुआ है मिसाइल उसके ऊपर जो न्यूक्लियर वॉरहेड होता है वो नहीं था। अगर वो होता तो उससे एक बहुत बड़ा डिस्ट्रक्शन हो सकता था, लेकिन वो वॉरहेड वहाँ पर नहीं देखने को मिला है। ये आपको सबसे अच्छी बात देखने को मिल जाएगी, ठीक है। साथ साथ और क्या बोला गया, जो मिसाइल चर्चा में वो है ब्रह्मोस मिसाइल, जो कि यहाँ पर एक तरीके से मिसफायरिंग हुई है उसकी और एक्सीडेंटली जाकर पाकिस्तान में हिट हुआ। और फिर उसके बाद क्या बताया गया, अगर हम लोग देखें कि जो India है, आ, India ने यहाँ पर आप देख पाओगे India का जो व्हीकल था, मतलब जो भी हमने लॉन्च किया वहाँ पर वॉरहेड नहीं था, लेकिन क्या हम लोग सोच सकते हैं कि पाकिस्तान उधर से जो अपने व्हीकल्स वगैरह जो भी वेपन्स वगैरह लॉन्च कर सकता था उसके अंदर वॉरहेड ना हो, लेकिन पॉसिबिलिटी कि पाकिस्तान यहाँ वहाँ से भी कोई अटैक कर सकता था जिसमें वॉरहेड लगा हुआ होता, तो मतलब कि जिससे कि अगेन एक डिस्ट्रक्शन देखने को मिलता एक, क्योंकि दोनों कंट्रीज़ मैंने आपको बताया न्यूक्लियर वेपन कंट्रीज़ है, तो यहाँ पर जो सिचुएशन है वो थोड़ी सी वर्स्ट कंडीशन की तरफ आगे बढ़ सकती थी। फिर उसके बाद ऑथर ने और क्या बोला कि यहाँ पर सबसे चिंता वाली बात क्या है, व्हाट इज़ डीपली वरिंग, जो सबसे ज़्यादा चिंता वाली बात यह है कि भाई यहाँ पर जो आज के टाइम पर India पाकिस्तान के बीच में स्टेबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। आपस में यहाँ पर इस प्रकार के अगर छोटे-छोटे क्राइसिस होते हैं तो इसकी वजह से यहाँ पर कोई बहुत बड़ा इंसिडेंट हो सकता है। तो दोनों कंट्रीज़ के बीच में कनेक्टिविटी स्टेबिलिटी बहुत कमज़ोर सी देखने को मिलती है। इसके पीछे के चार कारण हैं, ऑथर यहाँ पर यह बोलते हैं, और फिर उसके बाद ऑथर साथ साथ यहाँ पर सोल्यूशन भी देते हैं। सबसे पहला यहाँ पर कारण आपको ये देखने को मिलेगा। देखो एक चीज़ आपको पता होगा, जब मिसाइल्स की टेस्टिंग करते हैं तो उसके लिए एक रूल्स एंड रेगुलेशन है हमारे पास, वो है pre notification of flight testing of ballistic missile agreement. ये अग्रीमेंट 2005 के अंदर ये आपको आया हुआ नज़र आएगा। तो इस अग्रीमेंट को भारत और पाकिस्तान दोनों ने साइन कर रखा है। अब पता है इस अग्रीमेंट का मतलब मकसद क्या है? इस अग्रीमेंट का मकसद यह है कि मतलब भारत यहाँ पर एक मिसाइल की टेस्टिंग कर रहा है, तो पहली बात तो बॉर्डर से 40-50 किलोमीटर दूर रहेगी वो मिसाइल, और बॉर्डर से दूर रहने के साथ साथ पाकिस्तान को हम पहले इन्फॉर्म कर देंगे कि हम लोग यहाँ पर एक, एक मिसाइल की टेस्टिंग कर रहे हैं। और इसी प्रकार से पाकिस्तान के साथ होगा, पाकिस्तान बॉर्डर से दूर करेगा मिसाइल की टेस्टिंग और हमें इन्फॉर्म कर देगा कि हम लोग इस मिसाइल की टेस्टिंग कर रहे हैं। तो इसको लेकर एक अग्रीमेंट हुआ था 2005 में। तो आपको अब यहाँ पर लगेगा कि ऐसा अभी क्यों नहीं किया गया, फिर अभी जब हम लोग यहाँ पर टेस्टिंग कर रहे थे तो हमने तब क्यों नहीं इन्फॉर्मेशन दी पाकिस्तान को। तो देखो इस अग्रीमेंट के अंदर यही कमी है कि इस अग्रीमेंट में क्रूज मिसाइल मेंशन नहीं है, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ बैलिस्टिक मिसाइल है। अब पहला क्वेश्चन दिमाग में यही आता है कि क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइल क्या होते हैं। तो देखो सिंपल से मैं आपको एक स्ट्रक्चर बना के समझाता हूँ। मान लो यहाँ से हम लोग मिसाइल को लॉन्च कर रहे हैं और ये हमारा टारगेट है। जब हम लोग बैलिस्टिक मिसाइल को लॉन्च करते हैं तो वो यहाँ पर इस प्रकार से जाता है, एनवायरनमेंट से बाहर निकलेगा और वापस एनवायरनमेंट में एंटर करेगा, फिर जाकर यहाँ पर वो अपने टारगेट को हिट करेगा। ये होती है बैलिस्टिक मिसाइल। लेकिन जो क्रूज मिसाइल होती है वो यहाँ पर इस प्रकार से जाती है, उसका डायरेक्ट यहाँ पर एक पाथ देखने को मिल जाता है। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर जो ये अग्रीमेंट हुआ है वो सिर्फ और सिर्फ बैलिस्टिक मिसाइल को लेकर हुआ है।
और क्रूज़ मिसाइल को लेकर नहीं हुआ है। और सबसे बड़ी बात, जो ब्रह्मोस है वो एक क्रूज़ मिसाइल है, ठीक है, ब्रह्मोस एक क्रूज़ मिसाइल है। दैट इज़ वाई हम लोग यहाँ पर इस एग्रीमेंट के चीज़ों को फुलफिल नहीं कर पा रहे थे, इसी वजह से हम लोग यहाँ पर पाकिस्तान को इन्फॉर्म नहीं कर पाए। अदरवाइज़ अगर हम लोग किसी बैलिस्टिक मिसाइल का टेस्ट कर रहे होते तो हम लोग यहाँ पर पहले पाकिस्तान को इन्फॉर्म करते, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो सबसे बड़ी कमी क्या है कि ये जो नोटिफिकेशन है, ये जो रूल्स एंड रेगुलेशन है, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ बैलिस्टिक मिसाइल है। तो आप कहोगे इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है, तो सिंपल सी बात है, इसके अंदर क्रूज मिसाइल भी ऐड कर दो यार, ठीक है। तो बैलिस्टिक मिसाइल के साथ साथ क्रूज मिसाइल दोनों ऐड कर दोगे तो इससे क्या हो जाएगा, इस यहाँ पर कोई भी मिसाइल की अगर टेस्टिंग होती है तो यहाँ पर कंट्रीज़ एक दूसरे को पहले इन्फॉर्म कर दिया करेंगी कोई भी यहाँ पर फ्लाइट टेस्ट से पहले। और फिलहाल यहाँ पर एक मिसफायर हुआ था, आपको पता होगा, हम लोग फ्लाइट टेस्ट कर भी नहीं रहे थे और मिसफायर ही यहाँ पर एक देखने को मिल गया था। क्लियर हुआ इतना मुद्दा। चलो नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। तो ये तो यहाँ पर पहला मुद्दा बताया कि हाँ भाई ये ये चीज़ें हैं, ये कमी है, ये सुधार है, ऑथर ने ये बोला। दूसरा पॉइंट यहाँ पर ऑथर ने उठाया कि अगर हम लोग बात करें दोनों कंट्रीज़ के बीच के रिलेशन इतने ख़राब है ना कि इन्होंने न्यूक्लियर कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर को लेकर, मतलब जो भी यहाँ पर न्यूक्लियर चीज़ की यहाँ पर आपको फैसिलिटीज़ देखने को मिलेंगी, इसको लेकर एक मीटिंग हुआ करती थी। अब वो जो मीटिंग है वो भी कुछ सालों पहले हुई थी, हालांकि वो हर साल मीटिंग होनी चाहिए। तो ये यहाँ पर एक सबसे बड़ा इंसिडेंट ये देखने को मिलेगा कि दोनों के बीच में जो यहाँ पर nuclear confidence building measure conventional CBM आपको देखने को मिलेगा, इनकी मीटिंग प्रॉपरली हो नहीं पा रही है। तो इंडिया पाकिस्तान के जो रिलेशन है वो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर काफ़ी बुरी कंडीशन में आज के टाइम पर हम लोगों को देखने को मिल जाते हैं। लेकिन यहाँ पर बात आती है सिक्योरिटी की, तो यहाँ पर हम लोग को एक अर्जेंटली ज़रूरत है किस चीज़ को लेकर कि हमने रिसेंटली जो इंसिडेंट देखा है इसकी वजह से हम लोग को दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो बातचीत का ज़रिया है उसको थोड़ा सा जीवित करना होगा, क्योंकि बहुत साल पहले ही हमने वो ज़रिया ख़त्म कर दिया है, तो उसको वापस से उठाना पड़ेगा और हम लोगों को न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को लेकर दोनों कंट्रीज़ के बीच में आपस में डिस्कशन करना होगा और इस डिस्कशन के माध्यम से हम लोग काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स का रिजोल्यूशन कर सकते हैं। तो ये दो पॉइंट हो गए। उसके साथ साथ ऑथर ने तीसरा पॉइंट मेंशन किया। तीसरा पॉइंट यहाँ पर क्या है कि सबसे बड़ा खतरा इंडिया पाकिस्तान की सिक्योरिटी में आता है चाइना, ठीक है। यहाँ पर इस रीजन को और ज़्यादा इनस्टेबल बनाने के लिए चाइना का बहुत बड़ा रोल है। अब है क्या कि देखो पाकिस्तान भी न्यूक्लियर वेपन कंट्री है, इंडिया भी न्यूक्लियर वेपन कंट्री है और साथ साथ चाइना के पास भी आप देख पाओगे न्यूक्लियर हथियार देखने को मिल जाते हैं। तो अगर हम लोग देखें तो इंडिया और पाकिस्तान दोनों को यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि इनके पास मैकेनिज़्म होना चाहिए कि आपस में कम्युनिकेट कर सकें। अदरवाइज़ यहाँ पर चाइना कहीं ना कहीं बीच में आकर एक बहुत बड़ा लड़ाई करवा सकता है दोनों देशों के बीच में, जो कि पहले चाइना के थ्रू काफ़ी बार कोशिश की गई है।
तो है क्या यहाँ पर इंडिया पाकिस्तान दोनों को यहाँ पर एक मैकेनिज्म की ज़रूरत है कम्युनिकेशन की, कि आपस में बातचीत हो दोनों के बीच में। ठीक है, इंडिया पाकिस्तान को क्या करना चाहिए, एक बातचीत करने के लिए क्या सेटअप कर लेना चाहिए, एक प्रकार का N R R C. N R R C क्या है, यह है न्यूक्लियर रिस्क रिडक्शन सेंटर। ठीक है, तो यहाँ पर न्यूक्लियर वेपन्स का रिस्क जो है ये कम हो जाता है। ये जो एन आर आर सी है ये ऑलरेडी एस्टेब्लिश किया गया था किस किस के बीच में, ये एस्टेब्लिश किया गया था यूएस और सोवियत यूनियन यूएसएसआर के बीच में कोल्ड वॉर के समय में। शीत युद्ध की समय की बात है, यूएस सोवियत यूनियन ने इस प्रकार का एक यहाँ पर सेंटर बना रखा था जहाँ पर दोनों मिलकर आपस में बातचीत करते, डिस्कशन किया करते थे, जिसकी वजह से ज़्यादा नुकसान देखने को मिला नहीं दोनों कंट्रीज़ के बीच में। तो यही स्टेप आज के टाइम पर भारत को उठाना होगा। इस प्रकार के स्ट्रक्चर हम लोग को बनाने होंगे जहां पर हम लोग पाकिस्तान के साथ कम्युनिकेशन कर सकें, ये यहाँ पर ऑथर मेंशन करते हैं। फिर उसके बाद और क्या बताया गया, जो ये एन आर आर सी है इसका मेजर ऑब्जेक्टिव क्या है कि भाई यहाँ पर क्या हो कि इसी सेम प्रकार का जो स्ट्रक्चर है वो दूसरा पाकिस्तान में भी देखने को मिलेगा, जहाँ पर बैठकर बातचीत होगी, हम लोग मैसेज कर पाएंगे, कम्युनिकेट कर पाएंगे प्रॉपरली, जिसकी वजह से हम लोग क्या कर सकते हैं, जो सिक्योरिटी उसको और ज़्यादा इंप्रूव कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर यह भी बोला गया कि जैसा आज के टाइम पर इंडस वाटर ट्रीटी को लेकर होता है, आपको पता होगा जो इंडस नदी है, इंडस नदी के साथ साथ और भी काफ़ी सारी नदियाँ हैं, इसको लेकर एक इंडस वाटर ट्रीटी हुई है। अब इस पानी के उपयोग को लेकर क्या होता है, हर साल एक मीटिंग होती है, परमानेंट इंडस कमीशन बैठता है, तो उसी प्रकार से हर साल आप इस न्यूक्लियर फैसिलिटी को लेकर मीटिंग कर सकते हो। ठीक है, आपको पता होगा रिसेंटली अभी परमानेंट इंडस कमीशन बैठा था, हमने उस आर्टिकल को कवर भी किया है, इंडस वाटर ट्रीटी के बारे में हमने काफ़ी अच्छे से सारी चीज़ों को समझाए। तो यही यहाँ पर रखा गया कि भाई जैसे परमानेंट इंडस कमीशन साल में एक बार बैठता है, वैसे आप भी साल में एक बार बैठ सकते हो, आपस में डिस्कशन कर सकते हो, कम्युनिकेट कर सकते हो। इससे क्या होगा, इससे जैसा अभी इंसिडेंट हुआ है ना, वो इंसिडेंट के बाद जो रिलेशन और ज़्यादा बदतर होने के जो चांसेस है वो काफ़ी कम हो जाते हैं। ये यहाँ पर ऑथर ने मेंशन किया। फिर लास्ट में यहाँ पर ऑथर मेंशन करते हैं कि भाई देखो ज़रूरत है इंडिया को यहाँ पर एक एश्योरेंस देने की पाकिस्तान को, और साथ ही यहाँ पर कि बताने की भाई जो ये मिस्टेक हुई है वो आगे मिस्टेक नहीं होगी। तो इस प्रकार की भी चीज़ें काफ़ी हद तक मैटर करती हैं रिलेशंस के अंदर। क्लियर हुआ? तो काफ़ी लंबा चौड़ा आर्टिकल था। आई होप आपको सारी बातें बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी हैं जो भी ऑथर ने यहाँ पर लिखी हैं, लाइन टू लाइन मैंने आपको सारी बातें यहाँ पर बता दी हैं। चलो अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है भरतनाट्यम इन इंडियन जुडिशरी। अब ये क्या है इसको समझते हैं इस एडिटोरियल को। आ, ये लिखा गया है राकेश सूद जी के थ्रू। यहाँ पर ये कौन है, तो यहाँ पर एक ये फॉर्मर डिप्लोमेट हैं और करेंटली अगर हम लोग बात करें एक डिस्टिंग्विश्ड फेलो देखने को मिलेंगे ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन के अंदर। ठीक है, तो रिसर्च वगैरह आज के टाइम पर कर रहे हैं, इनको ऐसा आप लोग जान सकते हो, बट अदरवाइज़ यहाँ पर कोई जानना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। बट यहाँ पर नाम पता रहता है ना, तो इससे पता चलता है कि हाँ ये ऑथर आर्टिकल्स लिखते रहते हैं और इनके आर्टिकल्स थोड़े मीनिंगफुल आर्टिकल होते हैं। अदरवाइज़ बहुत सारे आर्टिकल्स आते हैं जहाँ पर कोई मीनिंग ऐसा देखने को मिलता नहीं है। क्लियर हुआ? तो अब यहाँ पर इन्होंने क्या लिखा इसको हम लोग थोड़ा सा समझते हैं। इन्होंने बोला एक व्यक्ति हैं लेट ज्योतिंद्र नाथ दीक्षित, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो हुआ क्या यहाँ पर, ये एक फॉरेन सेक्रेटरी का पद लेते हैं दिसंबर एक 1991 में, फिर रिटायर होते हैं 26 महीने बाद 31 जनवरी 1994 में। अड़सठ साल की यहाँ पर उम्र, यहाँ पर सॉरी फिफ्टी एट, अट्ठावन साल की उम्र देखने को मिलती है। देन उसके बाद यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर ये रिटायरमेंट, अपनी रिटायरमेंट वगैरह ले लेते हैं फिफ्टी एट की ईयर में, अट्ठावन साल में, उस वो यहाँ पर बताया गया। एग्जैक्टली यहाँ पर क्या कहने का मतलब है, कहने का मतलब यहाँ पर यह है, एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है ज्योतिंद्र नाथ दीक्षित। इनका एक बहुत बड़ा रोल रहा है इंडियन डिप्लोमेसी के अंदर, तो इनके रास्ते पर हम लोग आज के टाइम पर चल सकते हैं, जो कि हम लोग चल भी रहे हैं। क्योंकि अभी रिसेंटली आपको पता होगा रशिया यूक्रेन के विवाद को लेकर भारत ने एब्सटेन कर दिया है हर जगह पर, चाहे वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल हो, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली हो, United Nation human right council हो, सभी जगह पर एब्सटेन किया। एब्सटेन का मतलब भारत ने ना हाँ में वोट दिया ना ना में वोट दिया, ठीक है। तो यहाँ पर उस चीज़ को ऑथर सही ठहराते हैं, वो भी हम लोग देखेंगे। बट अभी के लिए यहाँ पर और क्या बोला गया, स्टार्ट यहाँ पर आर्टिकल जो है यहाँ से होता है एग्जैक्टली। अगर हम लोग बात करें तो India ने यहाँ पर कुछ चैलेंजेस वगैरह एक्सेप्ट करे। कब? जब यूएसएसआर टूटा, बहुत सारे क्राइसिस क्रिएट हुए 1991 में, अलग अलग देश बने, पंद्रह नए नए देश बने। अब पंद्रह नए नए देश बने तो भारत को यहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी बदलनी थी। तो जैसे जैसे यहाँ पर सिनेरियो बदला, पंद्रह देश बने नए नए, तो भारत ने भी अपना काम करना स्टार्ट कर दिया। भारत ने इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया और नई नई एम्बेसीज खोल दी इन कंट्रीज़ के अंदर, इन कंट्रीज़ के साथ रिलेशंस को डेवलप कर लिया। सेंट्रल एशिया कंट्री के साथ आज देख पाओगे रिलेशन काफ़ी अच्छे हैं। सेंट्रल एशिया जहाँ पर कजाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, यहाँ पर ये पांच देश आपको देखने को मिलते हैं, किर्गिस्तान है ना। तो यहाँ पर आप देख पाओगे इनके साथ हमने अपने रिलेशंस को मेंटेन किया। साउथ कॉकेशस रीजन वाला आपको देखने को मिलेगा, यूरोप का यहाँ पर सदर्न साइड वाला रीजन आपको देखने को मिलेगा, सेंट्रल यूरोप आपको देखने को मिलेगा। तो ये सारी कंट्रीज़ के साथ हमने रिलेशंस को मेंटेन किया। जैसे जैसे चीज़ें बदलती रहीं हमारे हिस्ट्री के अंदर, उस प्रकार से भारत ने भी कंट्रीज़ के साथ रिलेशन को बदलता रहा। जैसे आप एग्जाम्पल देख सकते हो, पंद्रह देश नए बने तो उनके साथ रिलेशन हमने बना डाले, नए नए ऑफिस, एम्बेसीज वगैरह को ओपन कर डालिया, ठीक है। अब होता क्या है उसके बाद जनवरी 1992 के अंदर भारत और इसराइल दोनों के जो रिलेशन है वो काफ़ी मजबूत होते हैं। तो India इसराइल के जो रिलेशन है वो स्टार्ट हो जाते हैं बनना 1992 से। फिर उसके बाद यहाँ पर इतने ज़्यादा अच्छे हैं आज के टाइम पर, उनकी शुरुआत यहीं से होती है। और साथ साथ बताया गया कि उस समय पर हम लोगों ने फिर डिसाइड किया कि हम लोग एक एम्बेसी ओपन करेंगे। एम्बेसी के जो एम्बेसडर्स हैं वो पहली बार एक्सचेंज किए गए भारत और इसराइल के बीच में, ठीक है। रिलेशनशिप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा खुल चुके थे, ठीक है। India का आज के टाइम पर भी आप देख पाओगे मोस्ट स्ट्रेटेजिक पार्टनर आपको देखने को मिलेगा। पिछले तीस सालों से एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्टनर है जो कि हम लोग को लगातार बहुत सारे हथियार वगैरह भी सप्लाई कर चुका है। तो बहुत सारे हथियार वगैरह हम लोग इसराइल से भी लेते हैं, तो इसराइल भी यहाँ पर इस कैटेगरी के अंदर है। तो मतलब जैसे जैसे इसराइल को यहाँ पर रिकग्निशन प्राप्त हो रही थी, क्योंकि आज के टाइम पर भी आप देख पाओगे तो सारे देश इसराइल को रिकग्नाइज़ नहीं करते हैं, क्योंकि इसराइल यहाँ पर कब्जा करके बसा हुआ है, तो यहाँ पर सारे देश यहाँ पर इसराइल को रिकग्नाइज़ नहीं करते हैं। तो धीरे धीरे आप लोग देख पाओगे ये रिलेशन भारत के साथ बढ़ते रहे, ठीक है, ये क्लियर हुआ। फिर उसके बाद यहाँ पर ऑथर देख, ऑथर क्या कहना चाह रहे हैं समझते रहना कि धीरे धीरे जैसे जैसे बदलाव हो रहा है इतिहास के अंदर, उस प्रकार से भारत ने भी अपने आप को बदल रहा है, ठीक है।
फिर उसके बाद यहाँ पर एक चीज़ और देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं न्यूक्लियर डील को लेकर। तो 31 जनवरी 1992 का समय था, हमारे प्राइम मिनिस्टर पीवी नरसिम्हा राव जी थे, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया एक पहली मीटिंग में जो कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर हुई थी। एक समिट लेवल यहाँ पर देखने को मिला था। भारत इसका मेंबर था 1991 से लेकर 1992 के समय के बीच में। अब यहाँ पर ये जो मीटिंग हुई, इस मीटिंग को यहाँ पर प्रेसाइड कर रहे थे एक British prime minister John Major वो। अब उसके बाद क्या होता है, अगर हम लोग देखें इस पूरे साइडलाइन के अंदर जो हमारे पीवी नरसिम्हा राव जी हैं, इन्होंने एक मीटिंग रखा यूएस के प्रेसिडेंट के साथ में। उस समय यूएस के जो प्रेसिडेंट है वो जॉर्ज एच डब्ल्यू बुश हुआ करते थे। तो दोनों लीडर ने मिलकर डिसाइड किया कि हम लोग क्या करेंगे, अपना भारत और अमेरिका के जो रिलेशन उसको मजबूत करेंगे, क्योंकि यहाँ पर ज़रूरत थी दोनों के रिलेशन को ठीक करने की, क्योंकि कोल्ड वॉर के समय पर रिलेशन काफ़ी ख़राब हो गए थे। भारत ने ना इसको ज्वाइन किया ना उसको ज्वाइन किया, रिलेशन काफ़ी ख़राब हो गए थे। तो उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे हमारा झुकाव सोवियत यूनियन की तरफ काफ़ी रहता था स्टार्टिंग से ही अगर हम लोग देखें तो। तो अब यहाँ पर यूएस की साइड से रिलेशन सही करने के लिए ये काम किया गया। तो 1992 में पीवी नरसिम्हा राव जी यहाँ ने यहाँ पर डिस्कशन किया यूएस के प्रेसिडेंट के साथ में, और फिर उसके बाद यहाँ पर मुद्दे को थोड़ा सा स, मतलब संभाला और उसके बाद रिलेशन को वापस से मेंटेन किया। क्लियर हुआ। अब उसके बाद क्या होता है, पहली मीटिंग होती है और उस मीटिंग के दौरान जो मिस्टर दीक्षित होता है, जिनके बारे में भी हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था, मिस्टर दीक्षित यहाँ पर वॉशिंगटन जाते हैं दो महीने के लिए, ठीक है, विजिट करते हैं दो महीने बाद। और यहाँ पर क्या होता है, फिर वो आपस में बातचीत करते हैं, मतलब पीवी नरसिम्हा राव जी होकर आ गए, बातचीत करके आ गए, उनके दो महीने बाद यहाँ पर दीक्षित साहब जाते हैं, ये डिस्कशन करते हैं, ये यहाँ पर अपनी सारी बातें यहाँ पर रखते हैं, ठीक है, एक डायलॉग, एक बातचीत को मेंटेन किया जाता है वहाँ पर। और फिर उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो एक अग्रीमेंट होता है, India India US civil nuclear cooperation agreement आप देख पाओगे यहाँ पर, ये आने वाले टाइम पर फिर ये अग्रीमेंट भी होता हुआ नजर आता है। तो इसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे कि किस प्रकार से भारत ने जो है यूएस को संभाला। एक टाइम पर रिलेशन ख़राब हो गए थे, लेकिन कैसे कैसे हम लोगों ने संभाल लिया वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, रिलेशन को वापस से मेंटेन किया। फिर ये तो हो गई यूएस की बात, तो इंडिया इसराइल के बारे में बात कर ली, यूएसएसआर के बारे में बात कर ली, फिर उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे क्या बात कर ली, हम लोगों ने यहाँ पर यूएस के बारे में देख लिया। अब बात करें आसियान कंट्रीज़ के बारे में, association of South East Asian nation के बारे में, तो यहाँ पर इनका समिट होता है सत्ताईस जनवरी नाइनटीन नाइन्टी टू में। जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे राव साहब, ठीक है, वही पीवी नरसिम्हा राव साहब, ये यहाँ पर लुक ईस्ट पॉलिसी को स्टार्ट करते हैं, मतलब कि भारत जो है वो ईस्टर्न कंट्रीज़ के साथ अपने रिलेशंस को मेंटेन करेगा। आसियान ग्रुप के अंदर कितने देश हैं आप लोगों को बताना है, ठीक है, नीचे कमेंट सेक्शन में। तो इंडिया और आसियान के जब हम लोग बात करते हैं तो दोनों के बीच में यहाँ पर काफ़ी अच्छे से पार्टनरशिप होती है धीरे धीरे, क्योंकि एक समिट होता है जो कि भारत अटेंड करता है, फिर भारत यहाँ पर सपोर्ट करता है, भारत कहता है कि हम लोग ये जो म्यांमार, लाओस की सारी जो ईस्टर्न कंट्रीज़ हैं इनके साथ रिलेशन को अच्छा करेंगे। और फिर 1995 के एंड तक ये एक पूरी अच्छी तरीके से डायलॉग पार्टनरशिप बन जाती है। भारत इन सारे जो ईस्टर्न साइड में आने वाले जो कंट्रीज़ हैं इनके साथ रिलेशंस को अपने काफ़ी मेंटेन कर लेता है।
और फिर 2002 से जो रिलेशनशिप है India और आसियान के बीच के, वो बहुत ज़्यादा मजबूत आज के टाइम पर आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये आप लोगों ने क्लियर हो गया। अब बात करते हैं तो ये हमने देखा आसियान स्टार्टिंग में कैसा था, भारत ने कैसे रिलेशन को मेंटेन किया। अब बात करें चाइना और ताइवान के सेक्टर की, तो अभी हमने किस किस के बारे में बात कर ली, यूएसएसआर के बारे में बात कर ली, India इसराइल के बारे में बात कर ली, यूएसए के बारे में बात कर ली, फिर उसके बाद आसियान के बारे में बात कर ली। देन उसके बाद चाइना और ताइवान के बारे जब आती है तो अगेन यहाँ पर एक इंटेंस निगोशिएशन हम लोग करना है चाइना के साथ में। हमारे पीवी नरसिम्हा राव जी यहाँ पर चाइना विजिट करते हैं सितंबर 1993 में, और जो ये दोनों साइड हैं, ये दोनों साइड यहाँ पर स्टार्ट कर देती हैं आपस में बातचीत करना, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स को स्टार्ट किया जाता है, अग्रीमेंट्स वगैरह आप देख पाओगे होते हैं। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर किस प्रकार से शांति को मेंटेन करना है, India चाइना बॉर्डर पर किस प्रकार से शांति को मेंटेन करना है, वो सारी बातें यहाँ पर India और चाइना के बीच में होती हैं, ठीक है। ये काफ़ी लंबे समय 1993 के आसपास की बात देखने को मिलेगी। और साइमल्टेनियसली मतलब चाइना के साथ हम लोग रिलेशन अपने बढ़ा ही रहे हैं और उसी के साथ साथ हम ताइवान के साथ भी रिलेशन को बढ़ा रहे हैं। हालांकि चाइना ताइवान का रेशियो आपको पता है कितना ज़्यादा तगड़ा है। चाइना बोलता है ताइवान हमारा हिस्सा है, ताइवान बोलता है नहीं हम लोग यहाँ पर एक इंडिपेंडेंट कंट्री हैं, ठीक है। तो इनके बीच में विवाद है। तो ताइवान को आज के टाइम पर बहुत कम देश हैं जो कि एज अ कंट्री रिकग्नाइज़ करते हैं, और जो भी देश एज अ कंट्री रिकग्नाइज़ करते हैं ताइवान को, वो कहीं ना कहीं चाइना का दुश्मन बन जाता है, क्योंकि चाइना नहीं चाहता कि कोई भी देश ताइवान को एक अलग से देश माने। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, भारत ने इस प्रकार से चाइना के साथ रिलेशंस को मेंटेन किया। चाइना के साथ रिलेशंस को मेंटेन करने के साथ साथ भारत ने ताइवान के साथ भी यहाँ पर एक नेगोशिएशन किया। ताइवान के साथ भी हम लोगों ने यहाँ पर एक कल्चरल सेंटर्स को ओपन किया, इकोनॉमिक सेंटर्स को ओपन किया, और ताइवान का जो पहला ऑफिस था वो यहाँ पर मुंबई में ओपन होता है 1992 के अंदर, ठीक है। दिल्ली में आने से पहले यहाँ पर मुंबई के अंदर ये ऑफिस ओपन होता है, ये बताया गया। भारत ने यहाँ पर फिर India ताइपे जो एसोसिएशन ऑफिस है इसको एस्टेब्लिश कर लिया था 1995 में, ऐसा यहाँ पर हम लोग देख पाएंगे। साथ साथ और क्या बताया गया कि अगर हम लोग देखें तो ये सारा काम हो रहा है जैसे जैसे दुनिया भर में बड़े बड़े बदलाव हो रहे हैं, तो बड़े बड़े बदलाव हो रहे हैं उसके साथ भारत ने भी अपने आप को बदला है, ये यहाँ पर ऑथर का कहना है। और इसमें मिस्टर दीक्षित का काफ़ी बड़ा रोल रहा है। इन पूरे सालों में अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर बोला जाता है कि जो मिस्टर दीक्षित साहब हैं इनके अंदर काफ़ी पेशेंस था, काफ़ी पेशेंटली यहाँ पर क्या करते थे, अच्छे से अलग कंट्रीज़ के साथ एंगेज करते थे, बातचीत करते थे या फिर किसी क्वेश्चन का रिस्पॉन्ड करते थे, जिसकी वजह से यहाँ पर आज के टाइम पर आप देख पा रहे होंगे कि किस प्रकार से इन्होंने अलग-अलग देशों के साथ रिलेशंस को मेंटेन किया है। फिर उसके बाद और क्या बताया गया, अगर हम लोग बात करें इंडियन डिप्लोमेसी के अंदर तो यहाँ पर कभी-कभी हम लोगों को ज़रूरत है भरतनाट्यम की, बिट ऑफ भरतनाट्यम। तो ऑथर यहाँ पर बोलते हैं यहाँ पर क्या एक भरतनाट्यम की ज़रूरत है हम लोग को। पॉइंट यहाँ पर ऑथर का बहुत सिंपल है, इसका मतलब यह है कि आपको you may appear in different forms to others but after you have first secured your interest. इसका मतलब समझे, मतलब क्या है कि देखो यहाँ पर आपको अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग मुद्दे हो रहे हैं, आप उसमें देखो दुनिया भर में अलग-अलग बड़े-बड़े मुद्दे हो रहे हैं, आप घुस गए सही है, लेकिन वहाँ पर आप अपना पहला इंटरेस्ट देखो कि हाँ मुझे वहाँ पर क्या फ़ायदा हो रहा है, मेरे को कोई नुकसान तो नहीं हो रहा है, ठीक है, नुकसान हो रहा है तो पीछे हट जाओ, फ़ायदा हो रहा है तो डेफिनेटली आगे बढ़ाओ हाथ। तो ये चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। तो ये यहाँ पर एक भरतनाट्यम आपको देखने को मिलेगा। मतलब यहाँ पर क्या है, आपकी जो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स हैं भरतनाट्यम में अलग-अलग फॉर्म्स आपको देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पर आपकी जो अलग-अलग फॉर्म्स है वो अलग-अलग जगह पर आपको रखनी है, ठीक है। ये यहाँ पर ऑथर मेंशन करते हैं जैसा अभी इतिहास में हुआ है। फिर उसके बाद ऑथर ने बोला अगर हम लोग पिछले कुछ सप्ताहों की बात करें, जो डिबेट्स हैं, डिस्कशन है भारत मीडिया के अंदर, टीवी टॉक्स के अंदर, वो बहुत ज़्यादा हो रहा है। किस चीज़ को लेकर हो रहा है कि भारत ने यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट के ऊपर कुछ स्टैंड नहीं लिया, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल हुआ, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली हुआ, या फिर United Nation human right council हुआ, इन सभी जगह पर भारत ने एब्सटेन कर दिया, भारत ने यहाँ पर किसी को सपोर्ट किया नहीं। तो ये यहाँ पर आप लोग देख पाओगे, ये चीज़ें मेंशन करी गई। फिर साथ साथ बताया गया जो इंडियन गवर्नमेंट है उन्होंने एब्सटेन कर दिया, इसको लेकर काफ़ी चर्चा हो रही है, सभी जगह पर टीवी डिबेट्स वगैरह आपको देखने को मिलेंगे। तो ये ऑथर फिर बोलते हैं कि जो एब्सटेंशन है, जो यहाँ पर भारत के थ्रू स्टेप उठाया गया है, ये यहाँ पर कहीं ना कहीं हम लोग को एक ग्रो जोन, ग्रे जोन के अंदर लेकर जाएगा। ग्रे जोन का मतलब यहाँ पर एक मिडिल पाथ, एक बीच का रास्ता है। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि अगर हम लोग यहाँ पर अगर एब्सटेंशन की तरफ नहीं बढ़ते, अगर हम लोग एब्सटेन नहीं करते तो कहीं ना कहीं हमें आ, आप कह सकते हो कि यूएसए के साथ देना पड़ता, नहीं तो फिर रशिया के साथ देना पड़ता। तो एब्सटेन करने का यही मुद्दा है ना, हम यूएस की साइड गए ना हम रशिया की साइड गए, तो ये क्लियर हुआ। फिर उसके साथ साथ और क्या बताया गया, अगर हम लोग ये चीज़ देखें तो ऑथर ने यहाँ पर ये बोला है कि जो ये स्टेप उठाया गया, एक मिडिल जो पाथ है, इसके अंदर कोई ज़्यादा दिक्कत भी नहीं है, क्योंकि जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं वो यहाँ पर सेटिस्फाई रहेंगी और साथ साथ जो यहाँ पर रशिया रहेगा वो ही सेटिस्फाई रहेगा कि हाँ रशिया सोचेगा कि हमारे अगेंस्ट में नहीं गए, हमें अपोज नहीं किया, और वेस्टर्न कंट्रीज़ भी बोलेंगी कि हाँ रशिया को सपोर्ट इतना ज़्यादा किया नहीं है, ठीक है, कि मतलब भारत ने एब्सटेन कर लिया। तो भारत के अंदर एब्सटेन ही किया गया हुआ जो स्टेप है वो अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप है जो कि यहाँ पर बताया गया। साथ साथ भारत को यहाँ पर अभी भी जो भरतनाट्यम स्टेप्स हैं वो सीखने होंगे, मतलब भरतनाट्यम स्टेप्स का मतलब समझ गए, वही यहाँ पर कि आपको जो भी अलग-अलग फॉर्म्स हैं वो अलग-अलग कोई बदलाव हो रहे हैं देश में, यहाँ पर पूरे दुनिया भर में अलग-अलग बदलाव हो रहे हैं, तो उसके हिसाब से आप कदम रखो, आप पहले अपने इंटरेस्ट को देखो, ठीक है, जैसा कि अभी भारत ने यहाँ पर किया। अगर हम लोग एक ही कंट्री की तरफ झुक जाते ना तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है हमारे लिए, ठीक है। तो हमने एक कंट्री की तरफ भी झुकाव ऐसा अपना दिखाया नहीं है, क्योंकि रशिया के साथ भी रिलेशंस हमारे अच्छे हैं, हम लोग काफ़ी कुछ परचेज़ करते हैं रशिया से, काफ़ी बार मैं आप लोगों को रशिया इंडिया के रिलेशंस पढ़ा चुका हूँ, और साथ ही साथ यूएस के साथ भी रिलेशंस हमारे काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, काफ़ी सारे अग्रीमेंट्स हमारे यूएस के साथ चलते हैं, ठीक है। तो दोनों के बीच में हम लोग को एक मिडिल पाथ लेना था, वो हम लोगों ने मिडिल पाथ चूज़ किया है, और ऐसे यहाँ पर आगे भी चलना है। और जो यहाँ पर भी हमें लग रहा है कि हाँ भाई ये जो मुद्दा है इसमें अपना इंटरेस्ट है, तो यहाँ पर हम लोगों को उस चीज़ को ग्रैब करना है। क्लियर हुआ? तो ये एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन था, एक छोटा सा एडिटोरियल था जो कि यहाँ पर ऑथर ने इसको मेंशन किया।
तो मज़ा आ रहा है तो एडिटोरियल पढ़ने में। आप फटाफट वीडियो को लाइक कर देना, लाइक नहीं किया तो मैं आपको दोबारा से याद दिला देता हूँ, ठीक है, ताकि आप लोग यहाँ पर भूल ना जाओ। आगे आते हैं अगले एडिटोरियल की तरफ। नाउ जो नेक्स्ट एडिटोरियल है ये बात करता है भारत की सोलर कैपेसिटी के बारे में और हमें क्या-क्या परेशानियां फेस करने को मिल रही हैं सोलर कैपेसिटी के मामले में, उसको लेकर। तो India को आज के टाइम पर ज़रूरत है 10 गीगावाट ऑफ सोलर एनर्जी की, ठीक है, अगर हम लोग बात करें, और ये यहाँ पर इतनी एनर्जी की हम लोग को ज़रूरत है 2021 के पर्सपेक्टिव से अगर हम लोग देखें तो। देखो अभी आज के टाइम पर अगर हम लोग देखें, अभी जो हमारे 12 महीने की कैपेसिटी है वो काफ़ी ज़्यादा है। भारत लगातार सोलर सेक्टर के अंदर काफ़ी ग्रो कर रहा है, मतलब सोलर पैनल्स लगाकर हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर रहे हैं। भारत ने अभी 50 गीगावाट का अपना टारगेट क्रॉस कर लिया है। हमारे पास जो इंस्टॉल्ड सोलर कैपेसिटी है वो 50 गीगावाट की, मतलब इतनी बिजली हम उत्पादन कर सकते हैं अपने इस सोलर एनर्जी के माध्यम से। ये 28 फरवरी 2022 तक का डेटा है। साथ ही साथ यहाँ पर बताया गया ये अपने आप में एक माइलस्टोन है India की जर्नी के अंदर, और हमारा एक टारगेट है कि हम लोग 500 गीगावाट जो रिन्यूएबल एनर्जी है सूर्य के माध्यम से, हवा के माध्यम से जो एक साफ एनर्जी को जनरेट करें, ये हमारा टारगेट है। कितनी? 500 गीगावाट तक की एनर्जी जनरेट करने का टारगेट है 2030 तक, जिसमें से 300 गीगावाट तक की एनर्जी यहाँ पर, यहाँ पर एक्सपेक्टेड है कि हम लोग सिर्फ और सिर्फ सोलर पावर से लेकर आएंगे, सूर्य की एनर्जी से जनरेट करेंगे, ठीक है, ये क्लियर हुआ। भारत की जो कैपेसिटी है आज के टाइम पर, तो इसके हिसाब से हम लोग पाँचवें नंबर पर आते हैं सोलर पावर डिप्लॉयमेंट के अंदर में। हमारा जो कंट्रीब्यूशन है वो यहाँ पर दुनिया भर के अंदर जो सोलर कैपेसिटी है उसके अंदर 6.5% का कंट्रीब्यूशन देखने को मिलेगा। इसको हमें बढ़ाना है, बढ़ाने के लिए क्या करना है वो यहाँ पर ऑथर ने लिखा है। अगर हम लोग देखें तो भारत के अंदर जो बड़े-बड़े एरियाज है, बड़े-बड़े फील्ड्स हैं, वहाँ पर तो सोलर पैनल्स लगाने में काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। लेकिन जब हम बात करते हैं आरटीएस की, मतलब जो रूफ वाला सिस्टम होता है, लोग अपने छतों के ऊपर सोलर पैनल लगाएं, रूफ टॉप सोलर जो सिस्टम होता है वो उसके अंदर हम कहीं ना कहीं कमज़ोर रह गए, उसके अंदर कहीं ना कहीं पीछे रह गए। तो छतों के ऊपर यहाँ पर लोगों ने सोलर पैनल्स लगाना इतना ज़्यादा प्रेफर किया नहीं, अदरवाइज़ हम लोग और भी बहुत सारी एनर्जी सोलर एनर्जी ही जनरेट कर रहे होते। तो India की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख पाओगे कुछ हिस्से आपको देखने को मिलेंगे, जैसा यहाँ पर बोला गया जो 50 गीगावाट का इंस्टॉल्ड सोलर कैपेसिटी है, जिसमें से यहाँ पर आप देख पाओगे हमारी जो बावन गीगावाट की एनर्जी है वो डायरेक्टली बड़े-बड़े सोलर पैनल से निकल कर आ रही है, बड़े-बड़े फील्ड से निकल कर आ रही है। और उसके बाद यहाँ पर जो 6.48 गीगावाट की एनर्जी है वो सिर्फ और सिर्फ रूफ टॉप सोलर से निकल कर आ रही है, मतलब जो लोगों ने छतों पर सोलर पैनल्स लगा रखे हैं। तो बहुत कम एनर्जी निकल कर आ रही है, बहुत कम एनर्जी मिल रही है हम लोग को जो कि छतों पर सोलर पैनल्स का इंस्टॉलेशन हुआ है। तो ये जो आरटीएस सिस्टम है, roof top solar installation system, इसके अंदर हम काफ़ी पिछड़े रह गए हैं, ऐसा यहाँ पर इस आर्टिकल के अंदर मेंशन किया गया। तो अब क्वेश्चन ये है कि पिछड़े रह गए तो क्या करना चाहिए। तो देखो इस टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ावा देने के लिए हम लोगों को क्या करना है, हम लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, India को ज़रूरत है लार्ज और small scale solar photovoltaic cells की, ठीक है। यहाँ पे हम लोग को ज़रूरत है कि हम लोग यहाँ पर एक एफर्ट लगाएं जहाँ पर जो रूफ टॉप सोलर सिस्टम, मतलब लोग अपने छतों के ऊपर जो है सोलर पैनल्स लगाना शुरू कर दें।
इसके लिए यहाँ पे क्या करा जा सकता है, फाइनेंसिंग की जा सकती है, काफ़ी सारा पैसा दिया जा सकता है। जो रेसिडेंशियल कंज्यूमर्स है उनको यहाँ पर फाइनेंसिंग दी जा सकती है, क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर फाइनेंसिंग की है। साथ ही साथ जो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस है इनको फाइनेंसिंग दी जा सकती है। जो भी चाहता है रूफ टॉप सोलर को लगाना वो बिल्कुल यहाँ पर पैसा उठाए मार्केट से और उसके बाद यहाँ पर वो अपने यहाँ पर इस पूरे सोलर पैनल को लगाए। अब इसके लिए जो हमारी गवर्नमेंट है, यूटिलिटीज़ है, बैंक्स हैं, इन सबको अपने जो फाइनेंशियल मैकेनिज्म है इसको थोड़ा सा एक्सपेंड करना होगा। यहाँ पर नए तरीके लेकर आने पड़ेंगे जिससे यहाँ पर जो लोन है, लोन का दाम थोड़ा सा कम कर दिया जाए, लोन के ऊपर जो ब्याज है वो कम कर दिया जाए, जिससे कि लोग जो है लोन उठाकर जो है इस प्रकार से आरटीएस सिस्टम को लगाएं, अपने घर में यहाँ पर ये रूफ टॉप सोलर को लगाएं, जिससे हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो सूर्य की एनर्जी है उसका उत्पादन कर पाएंगे। नाउ क्वेश्चन ये है इसमें चैलेंजेस क्या क्या हैं। तो यहाँ पर चैलेंजेस के अंदर जब हम लोग बात करते हैं तो 2019-20 के अंदर अगर हम लोग बात करते हैं तो जो सोलर पावर कंट्रीब्यूशन है वो सिर्फ और सिर्फ 3.6% का हम लोगों का देखने को मिला है। देखो इतना अच्छा चलने के बाद भी हम लोग कहीं ना कहीं छोटी-छोटी चीज़ों के अंदर लैक कर रहे हैं, ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो देखो सोलर जो पैनल से बनाए जाते हैं, प्लस यहाँ पर इनका बहुत सारा वेस्ट भी निकलता है, कुछ टाइम बाद ख़त्म हो जाता है। तो ये भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से काफ़ी सारी चैलेंजेस India को फेस करने को पड़ती हैं, ये आप लोग देख पाओगे। ठीक है, ये क्लियर हुआ। फिर उसके साथ साथ और क्या बताया गया, अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो India का जो एक तरीके से domestic solar module manufacturing capacity है वो कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। जो हमारा डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है, मतलब हम अपने देश के अंदर इन सोलर पैनल्स को जो भी बना रहे हैं, इनको आगे टेक्नोलॉजीज़ को हम लोग डेवलप कर रहे हैं, इसके पीछे हम लोग थोड़े से पीछे रह चुके हैं। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो काफ़ी सारा जो सामान है, क्राइसिल की रिपोर्ट यहाँ पर इसी चीज़ के ऊपर बात करती है कि हम लोग अगर 2021-22 का डेटा अगर हम देखें तो भारत ने लगभग 76.62 बिलियन डॉलर्स का सोलर सेल्स इंपोर्ट किया है, हम लोगों ने ख़रीदा है चाइना से। उसके साथ साथ यहाँ पर आप देख पाओगे तो भारत का डोमेस्टिक यहाँ पर प्रोडक्शन है वो बहुत कम देखने को मिलेगा और India का इंपोर्ट बहुत ज़्यादा है। हम लोग यहाँ पर सोलर सेल्स को परचेज़ कर रहे हैं, उसके बाद यहाँ पर इनका इंस्टॉलेशन चल रहा है। तो मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी हमारी काफ़ी कम है और जिसको हमें लेकर आना पड़ेगा। और यहाँ पर अगर हम लोग अपने कंट्री के अंदर इनकी मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो डेफिनेटली इसका प्राइस भी लो होगा, प्लस हम लोगों को यहाँ पर ज़रूरत भी नहीं रहेगी कि हम लोग चाइना से इस चीज़ को परचेज़ कर पाएँ। क्लियर हुआ। तो India को ज़रूरत है एक सर्कुलर इकॉनमी मॉडल की। यहाँ पर थोड़ा बहुत फाइनेंस यानी थोड़ा बहुत पैसा रिलीज़ करना पड़ेगा मार्केट के अंदर, चाहे आप लोन को हल्का करके करो या फिर कैसे भी कर सकते हो, करना पड़ेगा। देन उसके बाद ही हम लोग देख पाएंगे कि हाँ बिल्कुल ये जो सोलर पैनल्स वगैरह हैं इनका इंस्टॉलेशन वगैरह हो रहा है, लोग अपने घरों पर इंस्टॉलेशन वगैरह करवा रहे हैं। क्योंकि यहाँ पर जो बड़े-बड़े इंस्टॉलेशन है वो तो सरकार कर ही रही है, लेकिन जो छोटी चीज़ें हैं इसके अंदर लैक कर रहे हैं। अगर ये छोटे-छोटे इंस्टॉलेशंस भी अच्छे से होते हैं तो डेफिनेटली हम लोग एक बड़े नंबर पर होंगे जहाँ पर सबसे ज़्यादा एनर्जी हम लोग सोलर एनर्जी के थ्रू जनरेट कर रहे होंगे। खास बात यह है ना कि जो ये सोलर एनर्जी है इसके अंदर कोई पोल्यूशन नहीं है, यहाँ पर कोई ग्रीन हाउस गैस रिलीज़ नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर कोई भी ऐसी प्रॉब्लम देखने को मिलती नहीं है। इसी वजह से हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी को बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्रायोरिटी के ऊपर रखते भी हैं।
क्लियर हुआ? तो ये यहाँ पर बताया गया। साथ साथ जो India का सोलर स्टोरी है ये ऐसी यहाँ पर चलती रहेगी, इंपॉर्टेंट लेसन्स देती रहेगी अलग अलग डेवलपिंग कंट्रीज़ के लिए। तो अभी हम लोग को ज़रूरत क्या है वो मैंने आप लोग को अच्छे से बता दिया है, आप लोग इसके बारे में ध्यान ज़रूर रखना, ठीक है, क्या सोल्यूशन यहाँ पर हो सकता है। अब हम लोग चलते हैं अपने लास्ट वाले एडिटोरियल की तरफ। लास्ट वाले एडिटोरियल क्या है उसको भी देख लेते हैं, फिर उसके बाद अपने इस वीडियो को एंड करेंगे। वीडियो को एंड करेंगे हाँ, क्योंकि आज पूरा पेपर के अंदर कोई भी ऐसा खास आर्टिकल देखने को मिला नहीं है जो कि इंपॉर्टेंट हो। यहाँ पे मैं आप लोग को लेकर चलता हूँ, जैसा आप लोग देख पा रहे होंगे सारी काफ़ी सारी जो न्यूज़ हैं वो इलेक्शन वगैरह की न्यूज़ भी भरी पड़ी हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख पाओगे क्योंकि इलेक्शन खत्म हुए तो काफ़ी सारी न्यूज़ यहाँ पर उसी को लेकर देखने को मिल जाती हैं। तो लास्ट एडिटोरियल हमारा यहाँ पर ये वाला आपको देखने को मिलेगा। ये बात करता है डिबेट ओवर फ्रीइंग टेम्पल्स। ये क्या है मुद्दा, हम लोग इसको समझते हैं थोड़ा सा। हुआ क्या है यहाँ पर, कर्नाटका के अंदर पहले से काफ़ी सारी कंट्रोवर्सी चल रही है। देखो एक तो आपको यहाँ पर हिजाब कंट्रोवर्सी के बारे में पता चल चुका है, फिर उसके बाद Karnataka protection of right to freedom of religion bill के बारे में आप लोग को यहाँ पर पता चल चुका है, ठीक है। यहाँ पर जो एंटी कन्वर्जन बिल है, बेसिकली किसी को कन्वर्जन, किसी को कन्वर्ट नहीं होने दिया जाएगा, वो बिल रोकता है, ठीक है। जो भी यहाँ पर ज़बरदस्ती किसी दूसरे व्यक्ति को कन्वर्ट कर रहा है तो उसको रोका जाता है, तो इस बिल के ऊपर रोक लगाने के बारे में चर्चा की गई है। साथ साथ बोला गया जो बीजेपी गवर्नमेंट है, मतलब ये सारी चीज़ों, ये सारे मुद्दे तो कर्नाटका में चल रहे हैं, लेकिन उसके बाद करंट इशू क्या है कि जो बीजेपी सरकार है इन्होंने कर्नाटका के अंदर अनाउंस कर दिया कि यहाँ पर इस प्रकार से एक कानून लेकर आएंगे कि जो भी मंदिर हैं, मंदिर के ऊपर सरकारी कंट्रोल है कर्नाटका का, तो वो सब यहाँ पर कंट्रोल हटा दिया जाएगा, वो मंदिर यहाँ पर एक बिना सरकारी कंट्रोल का रहने वाला है, ठीक है, ये यहाँ पर बोला गया। और इसी के बाद यहाँ पर बीजेपी सरकार के ऊपर काफ़ी सारी उंगलियां उठ रही हैं कि बीजेपी सरकार यहाँ पर आरएसएस बैक्ड इनिशिएटिव को लेकर आने की कोशिश कर रही है, ठीक है, टेम्पल्स को ऊपर से सरकारी कंट्रोल को हटाने की कोशिश कर रही है, ऐसा यहाँ पर बताया गया। देखो टेम्पल्स को फ्री करने की डिमांड जो है कर्नाटका में बहुत लंबे समय से देखने को मिल जाती है, उसको लेकर एक एक्ट भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब पहली बात आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा, ऐसा क्यों, टेम्पल को फ्री क्यों करने के बारे में चर्चा की जा रही है? तो काफ़ी सारी मिस इन्फॉर्मेशन फैली हुई है जहाँ पे बताया गया कि जो मंदिरों के अंदर पैसा कलेक्ट हो रहा है उन सारे पैसों को नॉन हिंदू रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस के अंदर खर्चा जा रहा है, ऐसा यहाँ पर आपको खबरें देखने को मिलेंगी। साथ साथ यहाँ पे बोला गया कि जो बहुत सारा पैसा है तो वो नॉन हिंदू रिलीजियस प्लेसेस के मेंटेनेंस के लिए यहाँ पर वो पैसा लगा दिया गया है। हालांकि यहाँ पर बोला गया कि वो सरकार का पैसा था, वो यहाँ पर जो मंदिर की कमाई है वो कोई भी पैसा यहाँ पर लगाया नहीं गया। तो ऐसे ही गलत गलत यहाँ पर जो मिस इन्फॉर्मेशन है, इस मिस इन्फॉर्मेशन की वजह से यहाँ पर सरकार ने ऐसा स्टेप उठाया। सरकार यहाँ पर डिसाइड कर चुकी है कि जो खासकर आज के टाइम पर ये हमारे आ, क्या कहते हैं, जो आज के टाइम पर हमारे लॉज वगैरह देखने को मिलता है, सरकारी कंट्रोल देखने को मिलता है, इन सरकारी कंट्रोल को हटा देना चाहिए, ये आप देख पाओगे। साथ साथ और क्या बताया गया, जो ये टेम्पल्स को फ्री करने के बारे में चर्चा की गई है सरकार से, ठीक है, ये अपने आप में एक ह्यूज स्टेप देखने को मिलेगा। और ऐसे हम लोग पहले कर चुके हैं और पहले करा है हम लोगों ने, एग्जाम्पल के तौर पर बताया गया, पहले करके हम लोगों ने यहाँ पर कुछ फ़ायदा देखा नहीं है। अब आपका क्वेश्चन होगा कि चलो यहाँ पर सरकारी कंट्रोल हट जाएगा तो फिर कौन कंट्रोल करेगा? तो बीजेपी इंसाइडर्स यहाँ पर पुश ये कर रहे हैं कि जो ये लॉ है, लॉ यहाँ पर हट जाए, कानून यहाँ पर पूरी तरह से हट, मतलब कि जो सरकारी कंट्रोल है वो हट जाए और जितने भी टेम्पल होंगे, अब सरकारी कंट्रोल हटने के बाद उनको ट्रस्टीज़ के थ्रू मैनेज किया जाएगा।
जो ट्रस्टीज़ होंगे जो कि एक ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी को मेंटेन करके रखेंगे, जो भी हो रहा है बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी सा, सारी चीज़ें बताएंगे। और यहाँ पर तीन बड़े बड़े टेम्पल्स ऑलरेडी यहाँ पर एक प्राइवेट ट्रस्ट के थ्रू चलाए जाते हैं बेंगलुरु के अंदर, ठीक है। यहाँ पे आप देख पाओगे उन सारे टेम्पल्स को क्या हुआ, मुजराई डिपार्टमेंट ने वापस से लिया पिछले कुछ सालों के अंदर, क्योंकि यहाँ पर भी जो सही से काम हो नहीं पाया, ट्रस्ट सही से चला नहीं पाए। आज के टाइम पर देख पाओगे यहाँ पर बोला गया कि जो ये ट्रस्ट है ये यहाँ पर इनको टेम्पल्स आप हैंड ओवर कर दोगे, इनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दोगे टेम्पल्स की, बिल्डिंग्स की, टेम्पल ज्वेलरीज की, सारी चीज़ों की यहाँ पर इनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी दे दी जाएगी। तो ऐसे पहले भी बहुत सारे इंसिडेंट देखने को मिले हैं जहाँ पर यहाँ पर ट्रस्ट भी काम नहीं कर पाया है। तो अगेन यहाँ पर हम लोग देख पाएंगे आगे किस प्रकार से काम चलता है। प्लस कर्नाटका के अंदर जो ये कॉन्ट्रोवर्सी है मैंने आपको बता दी है कि हाँ टेम्पल्स के ऊपर यहाँ पर एक सरकारी कंट्रोल हटाने के बारे में क्यों चर्चा की जा रही है और मतलब क्या इसका उद्देश्य है, कौन कर रहा है, क्या कर रहा है, ये आपको पता चल चुका है। क्लियर हुआ? तो यही थे हमारे आज के कुछ आर्टिकल। उसके बाद आप लोग खुद नज़र मार सकते हो पूरे न्यूज़पेपर के ऊपर, हमारे पास कुछ भी ऐसा इंपॉर्टेंट मिलेगा नहीं, तो आप लोग सब कुछ स्किप कर दो आज और ज़्यादा टाइम वेस्ट करना मत। यहाँ पे आप देख पाओगे जब वर्ल्ड पेज पर भी आओगे ना तो वर्ल्ड पेज पर भी आपको खबरें देखने को मिलेंगी। रशिया यूक्रेन के विवाद को लेकर, वैक्सीन को लेकर बहुत सारी खबरें हैं और बहुत सारी खबरें रिपीटेड हैं, जैसे कि अभी हमने कर्नाटका हाईकोर्ट वाला इंसिडेंट देखा, उसके बाद यहाँ पर वो सारे खबरें रिपीटेड आपको देखने को मिल जाएंगी। तो यहाँ पर ये कुछ एडिटोरियल थे जो कि ज़बरदस्त थे, जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं। बाकी आप लोग यहाँ पर पूरे पेपर को आज क्या स्किप कर सकते हो, डोंट वरी, यहाँ पर कोई भी परेशानी आएगी नहीं। ओके, नाउ अब यहाँ पर हम लोग अपने क्वेश्चन को देखते हैं जो कि स्टार्टिंग में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था 2001 में। यहाँ पर प्रीलिम्स में एक क्वेश्चन पूछा गया है, who amongst the following Englishman first translate Bhagavad Gita to English. तो यहाँ पर कौन से ऐसे इंग्लिशमैन हैं जिन्होंने भगवद गीता को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है? ऑप्शन ए बोलता है William Jones, option B Charles Wilkins, option C Alexander Cunningham, option D John Marshall. तो इसका करेक्ट आंसर आपको यहाँ पर आंसर बी देखने को मिलेगा, जो चार्ल्स विल्किन है यहाँ पर, वो यहाँ पर करेक्ट आंसर है। चार्ल्स विल्किन यहाँ पर मेंबर थे एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के, जिसको फाउंड किया गया था विलियम जोन्स के थ्रू, और इन्होंने यहाँ पर भगवत गीता को ट्रांसलेट किया था इंग्लिश के अंदर 1794 में, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को यहाँ पर इसका करेक्ट उत्तर भी मिल चुका है। क्लियर हुआ? नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।